राजभाषा कार्यान्वयन समिति केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान sarnath varanasi के द्वारा आयोजित आज कवि सम्मेलन में आप सभी का स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन है। आज के इस समारोह की अध्यक्षता केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान के परम आदरणीय माननीय कुलपति जी कर रहे हैं। वे मंच पर सुशोभित हो चुके हैं। मैं संस्थान के कुल सचिव डॉक्टर आर के उपाध्याय जी से अनुरोध करता हूं, कृपया मंच पर आवें और मंच को सुशोभित करने का कष्ट करें। हमारे आमंत्रित जो कविगण पधारे हुए हैं उसमें वरिष्ठ कवि श्री भूषण त्यागी जी से अनुरोध है कि कृपया मंच पर आ जाएं और अपना स्थान ग्रहण करें। मंच संपूरित हुआ। आप सभी से अनुरोध है कि करतल ध्वनि से स्वागत करें मंच का। मैं माननीय कुलपति जी तथा सम्मान्य अतिथिगण से अनुरोध करता हूं कि आप दीप प्रज्वलित कर और वाग्देवी माँ सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण करके आज के इस समारोह का कविता सत्र का विधिवत उद्घाटन करें। समारोह के अध्यक्ष माननीय कुलपति जी तथा विशिष्ट मंचासीन अतिथियों के द्वारा वाग्देवी सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण और दीप प्रज्वलित कर समारोह का विधिवत उद्घाटन किया गया। यह हमारे लिए और इस समारोह के लिए बहुत गौरव की बात है कि स्वयं माननीय कुलपति जी इस समारोह की अध्यक्षता कर रहे हैं। मैं आपसे अनुरोध कर रहा हूं कि हमारे पधारे हुए आमंत्रित कवियों का संस्थान की ओर से स्वागत करें, माल्यार्पण प्रदान कर एवं अंगवस्त्रम प्रदान करके। माननीय कुलपति जी अंगवस्त्रम प्रदान करके, माला भी लाइए ना। माननीय कुलपति जी माल्यार्पण करके स्वागत अभिनंदन कर रहे हैं श्री भूषण त्यागी जी का। माननीय कुलपति जी ईश्वर चंद्र त्रिपाठी जी का, जो जाने माने गीतकार हैं पूर्वांचल के। सुप्रसिद्ध हास्य कवि श्री बादशाह प्रेमी जी हमारे बीच में हैं। सर से अनुरोध है कृपया आपका भी स्वागत करें, माल्य अर्पित करके एवं उत्तरी प्रदान करके। श्रीमती रंजना राय जी, श्री जगदीश नारायण तिवारी लोकेश जी, श्रीमती पूनम श्रीवास्तव जी, और हिमांशु उपाध्याय जी।
आमंत्रित विशिष्ट कविगण का स्वागत किया, अभिनंदन किया संस्थान के मुखिया माननीय कुलपति जी ने। और अब मैं आप सभी के स्वागत के लिए आमंत्रित करता हूं संस्थान की छात्राओं को। संस्थान की छात्रा में आवें और वे हमारे कविगण, हमारे विशिष्ट अतिथिगण तथा आप सभी श्रोताओं का स्वागत करें स्वागत गान के द्वारा।
आ, आ, मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। सारे गा मग मगरे मग मगरे नी सारे गरे गरे सा गरे गरे सा सारे गा मग मगरे मग मगरे नी सारे गरे गरे सा गरे गरे सा। कैसा पावन सुहावन समय आज है, आप आए अतिथियों के सरताज है। देव की भांति पूजन करे आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की बगियों से हमने है कलियां चुनी, श्रद्धा के फूल से हमने माला बुनी। करते हैं तुमको अर्पित सुमन आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम।
संस्थान की छात्राओं ने स्वागत गान के माध्यम से आप सभी का स्वागत किया। और अब मैं शाब्दिक स्वागत के लिए बहुत ही आदर के साथ संस्थान के कुलसचिव आदरणीय डॉक्टर आर के उपाध्याय जी से निवेदन करता हूं, आप आवें और स्वागत भाषण करें।
धन्यवाद डॉक्टर श्याम राम सुधार सिंह जी। अतिशा हाल में बैठे हुए राजभाषा कार्यान्वयन समिति के द्वारा आयोजित ये कवि गोष्ठी मंच पे आसीन परम आदरणीय कुलपति प्रोफेसर नावांग शामतेन जी, श्रेष्ठ कवि जो मंचासीन पे बैठे हैं, त्यागी जी, पूरा नाम मैं स्वयं नहीं जानता हूँ अभी, भूषण भूषण त्यागी जी, और हमारे बाहर से आए हुए कविगण, इस सभागार में बैठे हुए हमारे फैकल्टी मेंबर्स, कर्मचारीगण और प्रिय छात्र छात्राओं, ये हम लोगों का परम सौभाग्य है कि ये राजभाषा कार्यान्वयन समिति की तरफ से हर वर्ष कवि गोष्ठी का आयोजन होता है और उच्च स्तरीय कवि यहाँ अपने काव्य पाठ का प्रस्तुत करते हैं, जिससे कि हम सभी लाभान्वित होते हैं। हम प्रत्येक कवि को यहाँ मैं स्वागत करता हूँ और आज का यह कवि गोष्ठी अपने शीर्ष ऊंचाई पर पहुँचे, इसके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। और आप लोग जिस उद्देश्य के लिए यहाँ बैठे हैं, वो जो साहित्यिक कविताएँ और जो कविताओं के माध्यम से जो संदेश है वो इस सभागार में बैठे हुए लोगों को मिले। और मुझे पूरा उम्मीद है कि ये काव्य गोष्ठी अपने ऊंचाई को प्राप्त करेगा। मैं इन्हीं सब शब्दों के साथ आप सभी का स्वागत करता हूं और कवि जो दूर से आए हुए हैं मैं उनका विशेष स्वागत करता हूं और साधुवाद देता हूं कि हमारे जो कार्यान्वयन समिति है हिंदी, उनके एक केवल रिक्वेस्ट पर आप सभी लोग आए हुए हैं। मैं सबको यहाँ बैठे हुए सभी लोगों को धन्यवाद देता हूँ, साथ साथ स्वागत करता हूँ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। राजभाषा कार्यान्वयन समिति द्वारा सप्ताह पर्यंत चलने वाले इस आयोजन का आज तीसरा दिन है। पहले दिन प्रशासनिक कार्यों में राजभाषा के महत्व पर बहुत ही महत्वपूर्ण व्याख्यान हुआ था, जिसकी सभी लोगों ने तारीफ किया, और कल कार्यशालाओं की उपयोगिता पर एक विद्वतापूर्ण व्याख्यान हुआ, जो भी हमारे मानक और स्टैंडर्ड के अनुरूप रहा। और आज तीसरा दिन है जो कविता का दिन है। क्यों कविता? बार बार यह सवाल मेरे मन में भी है और आपके सम्मुख भी है कि हम कविता को इतना महत्व क्यों दें। एक बड़े दार्शनिक का कहना है कि विज्ञान सत्य की खोज है, धर्म उस सत्य की अनुभूति है और कविता, काव्य उसकी अभिव्यक्ति है। अगर विज्ञान में धर्म की अनुभूति नहीं है तो वह विज्ञान विनाशक होगा। अगर धर्म में वैज्ञानिकता नहीं है तो वह आडंबर होगा, कूपमंडूकता होगी। और अगर कविता में वैज्ञानिक दृष्टि नहीं है, धर्म की अनुभूति नहीं है, तो वह वागजाल होगा, वह गप्पष्टक होगा।
इसलिए वह कविता श्रेष्ठ है जिसके पास एक वैज्ञानिक दृष्टि हो और जिसके पास एक संवेदना की गहराई हो। ऐसी कविता हमें छूती है। सवाल ये उठता है कि हम कविता क्यों सुने, कविता हमें देती क्या है? कविता हमें जीवन के उसी सत्य से परिचित कराती है। कविता हमें जीने का सलीका सिखाती है। तुम जब तक जियो फूल बनकर जियो, शूल बनकर खटकना नहीं जिंदगी। ये हमें सिखाती है तो कविता सिखाती है। जब हम कभी मझधार में होते हैं, हारते हैं, निराश होते हैं, तो कविता हमें सिखाती है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती। कविता हमें ये सिखाती है, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जब हम जीवन के संघर्षों से जूझते हैं तो कविता हमें सिखाती है, योग्य जन जीता है, पश्चिम की उक्ति नहीं गीता है, गीता है, स्मरण करो बार बार, जागो फिर एक बार। कविता हमें विश्व मानवता की ओर ले जाती है। औरों को हंसते देखो मनु हंसो और सुख पाओ, अपने सुख को विस्तृत कर लो, औरों को सुखी बनाओ। एक विश्व बंधुत्व की भावना कविता विकसित करती है। आज के इस संवेदनहीन होते हुए दौर में, पत्थर होने हुए दौर में कविता हमें संदेश देती है, पत्थर होते हुए दौर में गीत न गाता तो मैं भी धीरे धीरे पत्थर हो जाता। कविता हमें इस जीवन के संघर्ष से उस आनंद की अनुभूति कराती है, इसलिए हम कविता सुनते हैं। यह गौतम बुद्ध की उपदेश स्थली है। भगवान बुद्ध ने दुख से मुक्ति का उपाय बताया। कविता भी हमें उपाय बताती है। दुख सबको तोड़ता है, तुम दुख को तोड़ दो। दुख सबको तोड़ता है, तुम दुख को तोड़ दो। केवल अपनी आंखें औरों के सपनों से जोड़ दो। कविता हमें उस व्यापक संदर्भ की ओर ले जाती है। कविता हमें सिखाती है, कविता हमें बुलाती है, कविता हमें संवारती है, कविता हमें संस्कारित करती है। उस कविता के हम करीब हों, उस कविता को हम अपने हृदय के साथ एक संवेदनात्मक स्तर पर, साधारणीकरण के स्तर पर हम ले जाएं तो शायद कविता हमें बहुत कुछ दे जा सकती है। आइए उस कविता के साथ हम जुड़ें, आइए उस कविता के साथ हम गलबहियाँ करें, आइए उस कविता के साथ उसकी आंखों में आंख डाल करके थोड़ा हम उससे बतियाएं तो प्रेम से, तो कविता लगेगी कि आपकी सखी है जो आपके सुख दुख में आपके साथ वो कविता रहेगी। तो एक बार सभी कवियों का मैं स्वागत करता हूं। हमारे बीच में श्री भूषण त्यागी जी जो मंचासीन हैं, वीर रस के पूरे देश के जाने माने कवि हैं। ईश्वरचंद त्रिपाठी जी जो बहुत दूर से इस जनपद के बाहर से आजमगढ़ से आए हुए हैं, उनके गीतों की एक मधुरिमा है। बादशाह प्रेमी जी हमारे बीच में आए हैं जो हास्य और व्यंग्य के कवि हैं।
मुझे समझ में आता है कि जो बादशाह है वो प्रेमी कैसे हो सकता है, दोनों में बड़ी दुश्मनी है। बादशाहत के पास प्रेम नहीं है और प्रेमी है उसकी बादशाहत नहीं रह सकती है। लेकिन ये हास्य के कवि हैं, इसलिए दोनों विरोधों को एक साथ रखते हैं। मैं स्वागत करता हूँ। श्रीमती रंजना राय जी हमारे बीच में उपस्थित हैं, जो बनारस की चर्चित कवयित्री हैं, लेकिन पूरे देश में अपने, अपनी कविता के माध्यम से लोगों को लुभाती हैं। जगदीश नारायण तिवारी जी जो प्राविधिक शिक्षा में संयुक्त निदेशक हैं, हमारे बीच में हैं, जाने माने गीतकार हैं। श्रीमती पूनम श्रीवास्तव जी यहाँ आती रहती हैं, हम सब लोग उनको सुने हैं, एक बार फिर सुनेंगे। और हिमांशु उपाध्याय जी एक पत्रकार और एक नवगीतकार के रूप में प्रतिष्ठित हैं। मैं आप सभी कवियों का स्वागत करता हूं और एक बार इन कवियों का करतल ध्वनि से स्वागत हो जाए और तब हम कविता के साथ जुड़ें, कविता की देवी की वंदना करने के साथ। या कुंदेंदु तुषार हार धवला, उस वाग देवी सरस्वती की वंदना करने के लिए मैं आमंत्रित करता हूं श्रीमती पूनम श्रीवास्तव जी को। आप आवें और माँ वाग्देवी की वंदना के साथ हम इस कविता का आगाज करें।
माँ शारदे को प्रणाम करती हूँ, आप सभी को प्रणाम करती हूँ। माँ शारदे के चरणों में श्रद्धा के फूल अर्पित करना चाहती हूँ। सुनिएगा। माँ तेरी छवि सुखद भवानी, महिमा गाते ऋषि मुनि ज्ञानी। माँ तेरी छवि सुखद भवानी, महिमा गाते ऋषि मुनि ज्ञानी। सब गाते यश गौरव गाथा, सब गाते यश गौरव गाथा, सारा स्वप्न पुजा दे रे जननी। पगतल बसा ले रे जननी, पगतल बसा ले, पगतल बसा ले रे जननी, पगतल बसा ले। तू दान की हो देवी, सबसे बड़ी हो माता, ये जग बना भिखारी, तू ही तो है ये दाता। ये जग बना भिखारी, तू ही तो एक दाता। जिस पर कृपा न तेरी, अनपढ़ वही कहाए। बीणा के तार झंकृत, बीणा के तार झंकृत, सबको कुशल बनाए, सबको कुशल बनाए रे जननी। पगतल बसा ले रे जननी, पगतल बसा ले, पगतल बसा ले रे जननी, पगतल बसा ले।
माँ बीणा वाली तेरी सब पर कृपा लुटा दे। तू स्नेह सुधा दे कर हिय के कलुष मिटा दे। तू स्नेह सुधा दे कर हिय के कलुष मिटा दे। आल्हा अमर हुए हैं तू तान तान दे दे। सब भूल भूल कर तू, सब भूल भूल कर तू, माँ ज्ञान खान दे दे, माँ ज्ञान खान दे दे रे जननी। पगतल बसाले रे जननी, पगतल बसाले, पगतल बसाले रे जननी, पगतल बसाले। आखिरी बंद माँ के चरणों में निवेदित करती हूँ, सुनिएगा। है आस लगी पावन, इसको करो सफल तुम। है आस लगी पावन, इसको करो सफल तुम। तम में भटक रही हूँ, कर बुद्धि को विमल तुम। तम में भटक रही हूँ, कर बुद्धि को विमल तुम। माँ शारदे झुका सर, द्वारे पड़ी है पूनम। क्यों देर हो लगाती, क्यों देर हो लगाती, माता बनी हो निर्मम, माता बनी हो निर्मम है जननी। पगतल बसाले रे जननी, पगतल बसाले, पगतल बसाले रे जननी, पगतल बसाले, पगतल बसाले रे जननी, पगतल बसाले।
श्रीमती पूनम श्रीवास्तव जी ने वाग्देवी सरस्वती की वंदना की। बहुत बहुत धन्यवाद पूनम जी आपको। और अब इस माँ देवी के चरणों में नमन करने के उपरांत हम कविता के हरे भरे लहलहाते खेत में प्रवेश कर रहे हैं। कविता का वह निर्झर क्षेत्र जहां हमें हर तरह का रस मिलेगा, जहां मन को आनंदित करने वाले गीत भी हैं, जहां हास्य व्यंग्य भी है जो हमें कचोटेंगे, जो हमें हंसाएंगे, जहां वीर रस की काव्यात्मक पंक्तियां भी आएंगी। तो मैं सोचता हूं कि सबसे पहले हम गीतों के द्वारा धीरे धीरे, क्योंकि गीत वैसे चलती है जैसे कोई नायिका पैरों में नूपुर पहनकर छम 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 चले, उस गीत की तरह से हम कविता के खेत में प्रवेश करें। पहले अगर वीर रस कर देंगे तो सब उथल पुथल हो जाएगा। आइए गीत की तरह से, और इस गीत के लिए मैं डॉक्टर ईश्वर चंद्र त्रिपाठी जी को आमंत्रित करता हूँ, आप आवें। और एक जाने माने गीतकार, प्रेम के गीत, और शायद इसी बनारस के किसी कवि ने कहा था, गीत जिस दिन मोहब्बत के मर जाएंगे, गीत जिस दिन मोहब्बत के मर जाएंगे, टूट कर हम उसी दिन बिखर जाएंगे। पंडित श्री कृष्ण तिवारी ने कहा था। आइए हम अपने को टूटने से बचाएं और मोहब्बत के गीत सुनें ईश्वर चंद्र त्रिपाठी जी से।
आज के इस सारस्वत कार्यक्रम के आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मंचासीन विद्वानगण, इस सभागार में उपस्थित कवि कवित्रीगण और सबसे अधिक सम्मानित श्रोतागण, गीतों के लिए आदेश हुआ है। बिल्कुल पवित्रतम ढंग से प्रेम की प्रस्तुतिकरण करने की इच्छा करता हूँ और वहीं से गीत पढ़ता हूँ। चार चार पंक्तियों में अगर प्रेम को परिभाषित कर सकूँ तो मैं अपने को गौरवान्वित महसूस करूँगा। बहुत विशेष धन्यवाद दे रहा हूँ मैं अपने उद्भट संचालक को। अगर मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है कि देश के सभी नामी गिरामी संचालकों के साथ काव्य पाठ करने का मौका मिला, लेकिन वास्तव में कविता को जो पृष्ठभूमि आपने दिया है उसमें गीत पढ़ना कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है। बहुत बहुत प्रणाम कर रहा हूँ आपको और यहीं से गीत की बात कर रहा हूँ। छोड़ कर आखिरी सफर आजा, छोड़ कर आखिरी सफर आजा, तू उधर से कभी इधर आजा, मेरी दुनिया तुम्हें बुलाती है, मेरी दुनिया तुम्हें बुलाती है, ऐ मोहब्बत तू अपने घर आ जा, ऐ मोहब्बत तू अपने घर आ जा, ऐ मोहब्बत तू अपने घर आ। आदरणीय श्रोताओं, मेरा अपना मानना है कि न तो प्रेम को पूर्णतः परिभाषित किया जा सका, और जब प्रेम को नहीं परिभाषित किया जा सका तो परमात्मा को भी पूर्णतः परिभाषित नहीं किया जा सका। मैं वहीं से चार पंक्ति ले रहा हूं, अगर अच्छी लगे तो मुझे आशीर्वाद जरूर दें कि सिर्फ एक बार कह दिया होता, सिर्फ एक बार कह दिया होता, आखिरी बार कह दिया होता, सिर्फ एक बार कह दिया होता, आखिरी बार कह दिया होता, तुमसे ये इतनी सी गुजारिश थी मेरी, तुमसे ये इतनी सी गुजारिश थी मेरी, प्यार को प्यार कह दिया होता। प्यार इतनी कमजोर ताली पे इतने अच्छे मुक्तक पढ़े जाएं कैसे काम चलेगा? इसका मतलब आप, मैं आप लोगों के और करीब आ रहा हूं कि मुझे लग रहा है कि प्रेम एक ऐसी चीज है जिससे हर व्यक्ति कहीं ना कहीं गुजरा होगा। अगर प्रेम है तो प्रतीक्षा हुई होगी, और प्रेम में प्रतीक्षा सबसे संवेदनशील जगह है। अगर मैं चार पंक्ति कह रहा हूं और अच्छा लगे तो मुझे जरूर आशीर्वाद दें कि मैं जमाने को भूल बैठा हूं, मैं जमाने को भूल बैठा हूँ, जुर्म करके कबूल बैठा हूँ, मैं जमाने को भूल बैठा हूँ, जुर्म करके कबूल बैठा हूँ, तेरी अगवानी के लिए कब से, तेरी अगवानी के लिए कब से, लेके हाथों में फूल बैठा हूँ, लेके हाथों में फूल बैठा हूँ। और चार पंक्तियाँ गहराई से ले रहा हूँ, थोड़ा सा जीवन दर्शन लपेटते हुए कि प्राण पंछी ये बहक जाते हैं। यूं तो जिंदगी में अपने घर रोज कोई न कोई आता है, लेकिन जब कोई अपना सा व्यक्ति आ जाता है तो कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है। मैं इसी बात को चार पंक्तियों में कह रहा हूं कि प्राण पंछी ये बहक जाते हैं, प्राण पंछी ये चहक जाते हैं, झूलते पिंजरे बहक जाते हैं, प्राण पंछी ये चहक जाते हैं, झूलते पिंजरे बहक जाते हैं। जब वो आता है घर के पत्थर भी, जब वो आता है घर के पत्थर भी, फूल बन कर के महक जाते हैं, फूल बन कर के महक जाते हैं, फूल। <clears throat> बहुत बहुत प्रणाम सर। कि प्राण पंछी ये चहक जाते हैं, प्राण पंछी ये चहक जाते हैं, झूलते पिंजरे बहक जाते हैं। और जब वो आता है घर के पत्थर भी, जब वो आता है घर के पत्थर भी, फूल बन कर के महक जाते हैं, फूल बन कर के महक जा। आदरणीय श्रोताओं, मेरा अपना मानना है, हाँ वही, कि पीड़ा चाहे हिंदुस्तान की हो, चाहे पाकिस्तान की हो, चाहे इंग्लैंड की हो, चाहे धरती नहीं ब्रह्मांड की कहीं भी हो, पीड़ा को मापने का कोई यंत्र तो नहीं बन सका है। है पीड़ा तो वो है। चार पंक्तियों में इसी इसी मजबूरी की इसी व्यवस्था को प्रस्तुत कर रहा हूं कि सत्य पर आवरण नहीं होता, सत्य पर आवरण नहीं होता, वक्त का आचरण नहीं होता, सत्य पर आवरण नहीं होता, वक्त का आचरण नहीं होता। आंसुओं ने बताया आंखों को, आंसुओं ने बताया आंखों को, दर्द का व्याकरण नहीं होता, दर्द का व्याकरण नहीं होता। चूंकि ये शिक्षण संस्थान है, इसमें छात्र भी होंगे, और मेरा अपना मानना सर कि छात्र वर्तमान परिस्थिति में चाहे लोकतांत्रिक व्यवस्था, चाहे जहां भ्रष्टाचार के युग में कहीं न कहीं प्रतिभाओं को दबा दिया जाता है या मार दिया जाता है, मैं चार पंक्तियों में उनका प्रतिनिधित्व करते हुए फिर अपना गीत पढ़ रहा हूं। छोटा सा गीत पढ़ के बैठ जाऊंगा, संख्या ज़्यादा है। पढ़ता हूं कि अपने होठों को सी लिया हमने, अपने होठों को सी लिया हमने, जहर मीरा का पी लिया हमने, अपने होठों को सी लिया हमने, जहर मीरा का पी लिया हमने, कैसे बतलाए तेरी दुनिया में, कैसे बतलाए तेरी दुनिया में, बन के सुकरात जी लिया हमने, बन के सुकरात जी लिया। अरे थोड़ा सा दो बार चलाए होते भाई। बन के सुकरात जी लिया हमने, बन के। और एक बहुत छोटा सा गीत पढ़ूंगा जी, गीत के साथ जिंदगी को भी देखते चलें कि जिंदगी कैसे गीत के साथ डोल रही है। गीत आंखों के इर्द गिर्द घूमता है। मैं अपने छोटे से गीत को पढ़ रहा हूं।
आदरणीय भूषण जी बैठे हुए हैं, हम सबके संरक्षक हैं, न जाने कहाँ कहाँ इन्होंने इस गीत को पहुँचाया। मैं बहुत बहुत प्रणाम आपको कर रहा हूँ। <clears throat> कि रोज हंसते रहे मुस्कुराते रहे। हमारे साथ दो कवित्री भी हैं, उनको भी इसी गीत के साथ जोड़ लिया जाए। कि रोज हंसते रहे मुस्कुराते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, रोज हंसते रहे मुस्कुराते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, पर मिलन के लिए कसमसाते रहे, पर मिलन के लिए कसमसाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, दो तुम्हारे नयन। आप बंद देखें, विशेष आग्रह कर रहा हूं संचालक महोदय से गीत के साथ जुड़ें इन इस बंद के साथ। कि स्वप्न के नीड़ से एक पंछी उड़ा, स्वप्न के नीड़ से एक पंछी उड़ा, आसमां में कहीं ठौर पाया नहीं। स्वप्न के नीड़ से एक पंछी उड़ा, आसमां में कहीं ठौर पाया नहीं। रेत पर एक घरौंदा बनाए कोई, रेत पर एक घरौंदा बनाए कोई, आंधियों को कभी रास आया नहीं। एक कथा रोज लिख कर, एक कथा रोज लिख कर मिटाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। एक कथा रोज लिख कर मिटाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, पर मिलन के लिए कसमसाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन दो तुम्हारे। एक बंद और देखें, थोड़ा सा दार्शनिक और गहराई में जाते हैं पंक्तियां। कि रोज हंसना पड़ा रोज रोना पड़ा, रोज हंसना पड़ा रोज रोना पड़ा, जो मिला भी नहीं उसको खोना पड़ा।
रोज हंसना पड़ा, रोज रोना पड़ा, जो मिला भी नहीं उसको खोना पड़ा। सांवली रात काली हुई उम्र की, अपने चौखट पे सर रख के सोना पड़ा। सांवली रात काली हुई उम्र की, अपने चौखट पे सर रख के सोना पड़ा। एक दीपक जलाकर, एक दीपक जलाकर बुझाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। एक दीपक जलाकर बुझाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। पर मिलन के लिए कसमसाते रहे, दो तुम्हारे। और अंतिम बात कह रहा हूं, जिंदगी का अंतिम सत्य जिससे होके सबको गुजरना पड़ता, राजा रंग फकीर सबकी बात कर रहा हूं कि अब चले आइए शाम ढल जाएगी, अब चले आइए शाम ढल जाएगी, जिंदगी का सफर यूं ही रुक जाएगा। अब चले आइए शाम ढल जाएगी, जिंदगी का सफर यूं ही रुक जाएगा। हो न हो ये जमी खो न जाए अभी, आसमां मेरी राहों पे झुक जाएगा। हो न हो ये जमी खो न जाए अभी, आसमां मेरी राहों पे झुक जाएगा। इस तरह आते जाते, इस तरह आते जाते बुलाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। इस तरह आते जाते बुलाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। रोज हंसते रहे मुस्कुराते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन। पर मिलन के लिए कसमसाते रहे, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन, दो तुम्हारे नयन दो हमारे नयन दो। बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी काव्य पाठ कर रहे थे आपके सम्मुख डॉक्टर ईश्वर चंद्र त्रिपाठी जी, एक प्रेम के गीत, एक धारा मोहब्बत की। आ, मैं त्रिपाठी जी के साथ और, और अपने कवि मित्रों को बताना चाहता हूं कि हमारे श्रोता किस वर्ग के हैं। जब प्रेम की बात होगी, प्रेम के एहसास की बात होगी, नेत्र से नेत्र मिलकर कसमसाने की बात होगी, तो यहाँ दो अतियों के लोग हैं। एक वे लोग हैं जो प्रेम के इस एहसास को 25-30 वर्ष कभी महसूस किए होंगे, बाद में उनके नेत्र वोत्र कसमसाने छोड़ दिए। एक दूसरे वर्ग के लोग हैं, एक दूसरी अति है जिन्होंने प्रेम के एहसास को महसूस ही नहीं किया है। वो दुनिया उनके लिए अनोखी दुनिया है। इसीलिए मैंने पहले ईश्वरचंद्र त्रिपाठी जी को आमंत्रित किया कि शायद प्रेम की यह रसधारा आपके हृदय को एक समतल मंच प्रदान करे, जहां कविता थिरकेगी, कविता नाचेगी। इसलिए अपने मन को आप खोलो, तैयार करो, कसमसाना उसमसाना ठीक है, मस्त आप कल्पना तो कर लो कि दो हमारे नयन दो तुम्हारे नयन कसमसाते रहे। तो उस भावभूमि में आप आइए। और यह जो हमारा आयोजन है, यह कार्यक्रम है, वह राजभाषा कार्यान्वयन समिति का है। यह सितंबर का महीना पूरा राजभाषा को हम याद करते हैं, एक औपचारिकता की तरह याद करते हैं, लेकिन केवल औपचारिकता नहीं है। हमारी राजभाषा, राष्ट्रभाषा हिंदी, जो इस देश की रानी है, रानी होनी चाहिए, लेकिन रानी आज गुलामी भाषा बनी हुई है। आइए उस हिंदी का भी तो वंदन हम कर लें। और मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि हमारे विद्यार्थी, हमारे छात्र जो भले ही अहिंदी भाषा भाषी हैं, भले ही दर्शन और विशेष संप्रदाय का अध्ययन करते हैं, लेकिन हिंदी उनके मन में रची बसी है। मैं अपने शास्त्री तृतीय वर्ष के छात्र कुनगा को आमंत्रित करता हूं, वो अपनी राष्ट्रभाषा और राजभाषा का वंदन करें। इसके बाद हम कवियों की तरफ लौटेंगे। तालियों से स्वागत करें कुनगा का।
मंच पर उपस्थित हमारे माननीय कुलपति तथा अतिथिगण एवं एवं अध्यापकगण तथा प्रिय सहपाठियों को सभी को मैं अपने हार्दिक दिल से सभी का स्वागत करता हूँ और तहे दिल से सभी को मैं प्रणाम करना चाहता हूँ। आज जो कार्यक्रम हो रहा है वो है राजभाषा कवि गोष्ठी पर। आप सभी ने सुना ही होगा कि हिंदी हमारी राजभाषा है, मातृभाषा है। यह इतिहास के पन्नों में देखने को मिलता है और सुनने को मिलता है, आजकल के विचारों में नहीं, क्योंकि हमने हमने खुद ही हिंदी के अस्तित्व और अपने संस्कृति को मिटा दी है। कोई तीसरा व्यक्ति आकर हमारी हिंदी और संस्कृति के अस्तित्व को नहीं मिटा रहा है, क्योंकि हम अपनी ज़िम्मेदारी को नहीं निभा रहे हैं, हम हिंदी भाषा का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, उनकी महत्व को नहीं समझ रहे हैं। तो इस कविता के माध्यम से मैं हिंदी के अस्तित्व को हम कैसे मिटा रहे हैं और हिंदी हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है, इस कविता के माध्यम से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। <clears throat> राजभाषा हिंदी। कहते हैं कि हिंदी हमारी, कहते हैं कि हिंदी हिंदी भाषा हमारी शान है, बोलते समय हम इससे बड़े परेशान हैं।
भारतीय संस्कृति हमारी पहचान है, दूसरों की संस्कृति को अपनाकर हम अपनी संस्कृति से अनजान हैं। दूसरों की भाषा को अपने माथे की तिलक बना बैठे हैं, अपने मातृभाषा को पाँव तले दबा बैठे हैं। फिर भी हम बड़े गर्व से कहते हैं, हिंदी और संस्कृति हमारे भारतवासियों की जान है। अतिथि बनकर आए थे, पता नहीं चला कि कब मेहमान बन गए। 200 साल कम नहीं होते हैं, तब तक वो हम पर राज करते रहे। भारत देश तो हमारा था, फिर भी गुलाम की तरह जीते रहे। कहने को तो गांधी जी ने गोरों से है देश को आज़ाद कराया, इतना हो जाने के बावजूद भी क्यों हमने उनकी भाषा और संस्कृति को अपनाया? फिर भी हम बड़े अभिमान से कहते हैं, संस्कृत तथा संस्कृति हमारे देवों की वरदान है। प्रधानमंत्री से लेकर जन जन ने यह प्रतिज्ञा हिंदी, हाँ, प्रधानमंत्री से लेकर जन जन वासियों ने हिंदी बोलने की प्रतिज्ञा ली है। भारत के हर हर कोने में हिंदी प्रयोग करने की अनुमति दी है। बड़े दुख की बात है, हमारे राजकार्य तथा दफ्तर में हिंदी का स्थान कहीं पे भी नहीं है। मोटे अक्षरों में अंग्रेजी को बढ़ावा देकर हमने ही हिंदी के अस्तित्व को मिटा दी है। भारत भूमि में अंग्रेजी की बीज बोझ बोझ दी है और फसल हिंदी बढ़ाने की सोच ली है। फिर भी हम बड़े गौरव होकर कहते हैं, हिंदी और संस्कृति हमारे पूर्वजों की देन है। मंच में नेता सीना तान कर कहता है कि हिंदी हमारी राजभाषा है। घर आकर कहता है, बेटा हिंदी अंग्रेजी ज़रूर पढ़ना, नहीं तो भूखे मरने की आशा है। लड़का देसी है पर हरकत विलायत की है, अंग्रेजी आए ना आए पर बोलने की भूत सर पे चढ़ी है। अगर भले ही हिंदी शुद्ध बोलना आए, हिंदी बोलते समय शर्म महसूस होती है, फिर भी बड़े अकड़ कर हम कहते हैं कि हिंदी और संस्कृति हमारी मान है। अगर कोई जवाब अंग्रेजी में दे तो गौर से देखना उसकी छाती छप्पन इंच चौड़ी होती है। अगर वही जवाब कोई हिंदी में दे तो वही छाती चूहे की दिल के बराबर होती है। हम भारतवासियों में भ्रम नाम की एक बीमारी होती है। अगर कोई लड़का हिंदी बोले तो उसे हम अनपढ़ समझते हैं, दो साल का बच्चा अंग्रेजी बोले तो उसे हम ग्रेजुएट पास समझते हैं। बेटा, तूने अंग्रेजी में भाषण देकर हमें सातवें आसमान पर बिठा दिया है, पर बेटी तूने हिंदी में बोलकर हमारे समाज में ना काट दी है। हम फिर भी हम निडर होकर कहते हैं, हिंदी तथा संस्कृति हमारे भारतीय होने की प्रतीक है। अंग्रेजी को सर्वश्रेष्ठ मानने वालों या तुम्हारे सबसे बड़ी भूल है। भारत के राज्य को मजबूत और जोड़ कर रखने वाली धागा है हिंदी। खुलकर जीने की आज़ादी देने वाली, दूसरों से हमारा हक छीन कर देने वाली, शरणार्थी न बनाकर भारत का हिस्सा बनाने वाली, सीना तान करके हम भारतवासी कहते हैं हिंदी। राम किशन की बोली है हिंदी, जवानों की बलिदान है हिंदी। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक बहती है हिंदी और हमारे रगों में जो दौड़ रही है वो है हिंदी। अब मैं विश्वास से कह सकता हूँ, मेरे वतन की भाषा है हिंदी, तो हमें हिंदी का उपयोग करना चाहिए। बस यही तक रुका।
बहुत बढ़िया, वाह, बहुत बहुत बधाई हो। ये थे संस्थान के शास्त्री तृतीय वर्ष के विद्यार्थी कुनका, जिन्होंने अपनी भावनाओं को व्यक्त किया। आप ये केवल हृदय की मन की भावनाएं थीं, छंद लय न ढूंढे इसमें, लेकिन एक विद्यार्थी अगर हिंदी की दशा दिशा को लेकर, उसकी व्यथा को लेकर के उसकी अपनी पीड़ा है उसे व्यक्त किया। बहुत बहुत बधाई आपको। और एक चीज़ और आप ध्यान रखें, अपने श्रोताओं से कहना चाहूँगा कि मैं एक छोटी-छोटी झलक आपको देख रहा हूँ, दे रहा हूँ, दिखा रहा हूँ कि इस खजाने में कितनी दौलत भरी हुई है। तो दूसरी एक झलक देखिए हमारे बीच में। आज हम एक ऐसे दौर से, समय बदला है। कभी वह समय था जब मैथिली शरण गुप्त ने लिखा था, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंखों आंचल में है दूध और आंखों में पानी। इतनी बेबस थी, बेचारी थी स्त्री। आज वह स्त्री इस सदी में पूरी ताकत के साथ खड़ी है। पीवी सिंधु हमारे सामने है, कल्पना चावला हमारे सामने है। प्रत्येक क्षेत्र में स्त्रियां आगे बढ़ रही हैं और लेखन के क्षेत्र में तो अभूतपूर्व संख्या बढ़ी है। चाहे कविता हो, चाहे कहानी हो, चाहे गीत हो, प्रत्येक क्षेत्र में नारी लेखिकाएं, स्त्री लेखिकाएं आगे बढ़ रही हैं। हमारे बीच में सुश्री रंजना राय जी उपस्थित हैं, उन्हीं की पंक्ति से मैं उनका स्वागत करता हूं। न मैं बस दूध आंचल का, न आँखों का मैं पानी हूँ, न बेटी माँ बहन केवल, न दासी हूँ न रानी हूँ, मैं इस जीवन के हर पल के बदलते रूप का दर्पण, कोई जो कह नहीं पाया मैं एक ऐसी कहानी हूँ। इस ऐसी कहानी रंजना राय जी हम सबके सम्मुख होंगी अपने सुंदर गीतों के साथ।
आदरणीय मंच को प्रणाम करती हूँ, आप सबको प्रणाम करती हूँ। चार पंक्तियों से मैं आप सबसे आशीर्वाद चाहती हूँ, जैसा कि हमेशा से मांगती आ रही हूँ कि आपसे आरज़ू है दुआ दीजिए, आपसे आरज़ू है दुआ दीजिए, रास्ते का अंधेरा मिटा दीजिए। आपसे आरज़ू है दुआ दीजिए, रास्ते का अंधेरा मिटा दीजिए। और पूरे पन्ने पे क्या है लिखा बाँच लो, पूरे पन्ने पे क्या है लिखा बाँच लूँ, चांदनी हाशिए पर बिछा दीजिए, चांदनी हाशिए पर बिछा दीजिए। और बड़ी तन्मयता के साथ आप लोग सुन रहे हैं, एक बार फिर मैं आपको प्रणाम करती हूँ। हम अभी प्रेम की बात आदरणीय त्रिपाठी जी ने करके गए, तो जब हम प्रेम की बात करते हैं तो भगवान कृष्ण और राधिका की बात न हो तो वह प्रेम अधूरा सा लगता है।
मैं चार पंक्तियां पढ़ती हूँ। भगवान कृष्ण के प्रति राधा के मन की चाह क्या है। वो कहती है कि तू जहाँ भी रहे तेरे दर पे रहूं, तू जहाँ भी रहे तेरे दर पे रहूं, बन के तेरा मुकुट तेरे सर पे रहूं, और चाह इतनी है केवल हमारी सुनो, चाह इतनी है केवल हमारी सुनो, बन के वंशी तुम्हारे अधर पे रहूं, बन के वंशी तुम्हारे अधर पे रहूं। लेकिन एक समय आता है कि जब भगवान कृष्ण को ब्रज छोड़ के जाना पड़ता है, तब राधिका कहती हैं कि आप मेरे रोकने से रुकोगे तो नहीं, जाओगे जरूर, लेकिन जाते जाते एक बात मेरी सुनते जाओ। क्या कहती हैं? मैं चार पंक्तियों में उस बात को व्यक्त करना चाहती हूँ, आप सबका ध्यान चाहूँगी, सुनेगा। जो कहनी बात तुमसे है किसी से कह नहीं सकती, जो कहनी बात तुमसे है किसी से कह नहीं सकती, चुभन होती बहुत है खुल के आहें भर नहीं सकती, चुभन होती बहुत है खुल के आहें भर नहीं सकती, कसम खा कर कसम की मैं कसम से कह रही सच हूँ, कसम खा कर कसम की मैं कसम से कह रही सच हूँ, वहाँ तुम जी नहीं सकते यहाँ मैं मर नहीं सकती, वहाँ तुम जी नहीं सकते यहाँ मैं मर नहीं सकती। और हम जब गीत की बात करें तो आज का दौर देखें तो विसंगतियों का दौर है। इस जीवन में विसंगतियां ही विसंगतियां हैं। तो मैं चाह रही हूँ उसी पे आधारित एक गीत आपके बीच में रखूं, सुनिएगा। आओ हम तुम दोनों मिलकर जीवन का एक गीत लिखें, आओ हम तुम दोनों मिलकर जीवन का एक गीत लिखें, अलग अलग राहों के राही, अलग अलग राहों के राही, कैसे बनते मीत लिखे। आओ हम तुम दोनों मिलकर जीवन का एक गीत लिखे। और गीत का पहला बंद पढ़ती हूँ, सुनिएगा। ये कैसे सावन घन है जो खुद पानी को तरे से, प्यासे पन घट के अधरों पर क्या जाने कब बरसे। तो पी पी रटते तृषित पपी है, पी पी रटते तृषित पपी है कि वह प्यासी प्रीत लिखे। अलग अलग राहों के राही कैसे बनते मीत लिखे। आओ हम तुम दोनों मिलकर। और गीत का दूसरा बंद पढ़ते हूँ, सुनिएगा। कि रहे भागते भाग न पाए खंडहरों से दूर। अगर पंक्तियां अच्छी लग रही तो एक बार जोरदार तालियों से आदेशित कीजिए, ताकि मुझे भी लगे कि हाँ नहीं गीत अच्छा लग रहा है आप लोगों को। गीत का दूसरा बंद हाजिर करती हूँ, सुनिएगा। ये कैसे रहे भागते भाग न पाए खंडहरों से दूर, वही भोज पत्रों की भाषा पढ़ने को मजबूर। तो हम जीते तो हारे और तुम। ये पंक्तियां आप सबके लिए, यहाँ प्रश्नवाचक आता है। हम जीते तो हारे और तुम हारो भी तो जीत लिखे। हम जीते तो हारे और तुम हारो भी तो जीत लिखे। अलग अलग राहों के राही कैसे बनते मीत लिखे। और गीत का आखिरी बंद पढ़ती हूँ। यहाँ नारी हमारे बड़ी बहन ही मान लीजिए इनको, ये बड़ी बहन ही है, ऐसे भली छोटी लगेंगी लेकिन बड़ी बहन ही है, बैठी है। ऐसे नारी को शक्ति का प्रतीक कहा जाता है, लेकिन इस गीत के आखिरी बंद में ये विडंबना देखिए कि कभी लक्षणा कभी व्यंजना कभी शक्ति की अभिधा, कभी लक्षणा कभी व्यंजना कभी शक्ति की अभिधा, कभी हो गए हम ही तुम्हारे हवन कुंड की समिधा। क-, कभी लक्षणा कभी व्यंजना कभी शक्ति की अभिधा, कभी हो गए हम ही तुम्हारे हवन कुंड की समिधा। तो प्रकृति पुरुष के संबंधों की, प्रकृति पुरुष के संबंधों की, इसे कौन सी रीत लिखे। प्रकृति पुरुष के संबंधों की, इसे कौन सी रीत लिखे। अलग अलग राहों के राही कैसे बनते मीत लिखे। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत बधाई और सचमुच एक विशुद्ध साहित्यिक गीत रंजना जी ने प्रस्तुत किया। और प्रेम का क्षेत्र ही, संसार ही अलग है, जहाँ कोई गणित काम नहीं करता है। सामान्य गणित तो फेल है वहाँ, वहाँ एक और एक मिलकर के दो हो ही नहीं सकते हैं, वो तो एक ही हो जाएंगे। जो हारा वो जीत गया, जो जीता वो हार गया। वाह रे प्रेम की इस दुनिया, उसकी जय जयकार करिए। और बड़ा मज़ा यह है कि जहाँ दो महिलाएं एक साथ हों तो ये तय करना बहुत मुश्किल है कि कौन बड़ी है और कौन छोटी है, क्योंकि सभी छोटी बनना चाहेंगी। और हाँ, मुझे याद आ रहा था जब ये बात हो रही थी आप लोगों की, तो मुझे याद आया, मैं थोड़ा हास्य की एक भूमि तैयार करना चाहता हूँ, क्योंकि हम लोग अब इसके बाद हास्य सुनेंगे। एक चीज़ आप जान लीजिए कि ये जो कुछ भी हो रहा है केवल ट्रेलर है, फिल्म अभी बाकी है।
तो अभी हम थोड़े थोड़े सुन रहे हैं मुखड़े, अभी तो और गीत सुनना है, और अगर आप लोग तैयार हों तो पूरी रात अपनी है ना, कहाँ जाना है, सुनते रहेंगे गीत को। तो छेम जी एक किस्सा सुनाते थे, आदरणीय श्रीपाल सिंह जी एक किस्सा सुनाते थे। वो एक ट्रेन में जा रहे थे और ऊपर की बर्थ पर सोए हुए थे, नीचे जो है तीन चार महिलाएं थीं। तो एक पचास वर्ष की महिला से पूछा दोनों ने कि तुम्हारी उम्र कितनी है बहन, तो उसने कहा कि हमारी उम्र पैंतीस चालीस है। जिसकी पैंतीस चालीस थी उससे पूछा तो कहा हमारी बीस पच्चीस है। जिसकी बीस पच्चीस है उससे पूछा तो कहा कि अभी तो हम पंद्रह पार करके सोलहवें में जा रहे हैं, सोलहवें सावन में। ऊपर से छेम जी धड़ाम से नीचे आए, पूछा ये कौन है, ये कौन है, तो कहे मैं अभी पैदा हुआ हूँ। तो बड़ा तय करना बहुत मुश्किल है महिलाओं में कि कितनी उम्र किसकी है। मैं आप दोनों लोगों को यह छोड़ देता हूँ। और अब थोड़ी सी चूँकि हास्य की एक भूमि बनी है तो हमारे बीच में बादशाह प्रेमी जी हैं जो कुशीनगर से आए हुए हैं, और मैं समझता हूं कि कुशीनगर में हास्य कैसे पैदा हुआ, जो भगवान बुद्ध के निर्माण की भूमि है, परम शांति की भूमि है। और लेकिन अगर बादशाह प्रेमी हो, मैंने पहले आपसे कहा था ना, मजनू का जो बादशाह था उसने कहा क्या पागल की तरह घूमते हो, एक से एक सुंदर स्त्रियां हैं, लाइन लगवा दूं। मजनू ने कहा तुम नहीं समझोगे, लैला को देखने के लिए जो आंख चाहिए वो तुम्हारे पास नहीं है, वो तो मजनू के पास है। बादशाह के पास वो कहाँ आंख होती है। लेकिन हमारे बीच में जो बादशाह हैं, और एक बादशाह जी के साथ बड़ी विडंबना है, आ, मेरे <laughs> कुशीनगर, इन्होंने आजकल लोग है मोबाइल में अपने क्या बोलते हैं ट्यून्स लगा लेते हैं, तो इन्होंने एक फिल्मी धुन अपनी लगाई थी। संजोग से इनके पड़ोस में एक आदमी का निधन हुआ और ये जा रहे थे, रास्ते में राम नाम सत्य हो रहा है, तब तक इनका मोबाइल बच गया। अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो, हमें साथ ले लो जहाँ जा रहे हो। सारे लोगों ने डपट करके गर्दन पकड़ लिया, गर्दन पकड़, हास्य कवियों के साथ कभी विसंगति होती है, गर्दन पकड़ लिया। इन्होंने तौबा किया कि अब फिल्मी गाना नहीं लगाऊंगा। इन्होंने साहित्यिक कविता लगा दिया और बच्चन जी की कविता लगा दिया, और बच्चन जी की कविता लगा करके अपने छत पर पहुंच गए। तब तक मोबाइल बज गया और वह बजा, कब से खड़ा हूं कि तुम मुझे पुकार लो, कब से खड़ा हूं कि तुम मुझे दुलार लो, तुम मुझे पुकार लो। पड़ोसी में घर में एक लड़की थी, उसका बाप छत पर था। लड़की तो नहीं न पुकारी न सुनी, लेकिन उसके बाप ने इनको पुकार लिया और इसके बाद क्या किया होगा ये आप समझ सकते हैं। बादशाह प्रेमी जी हमारे बीच में हैं और उनकी एक उनकी एक कविता के साथ देखिए किस तरह की एक नमूना आपको दे रहा हूं। इक्कीसवीं सदी का ये देखिए नज़ारा, ब्रेकर पर स्कूटी उछाल मारती है। कैसे व्यंग निकलता है सामान्य सड़क पर भी। मैं कॉल बैक करता हूं, डांटता हूं, फिर भी नंबर बदल बदल कर वह मिस कॉल मारती है। तो बादशाह प्रेमी जी हमारे बीच में है, आप सुनिए और मिस कॉल दीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमको उठाया, भगवान आपको उठावें। बहुत अच्छा लग रहा है, आप बहुत अच्छे संचालन कर रहे हैं। सबसे पहले आदरणीय कुलपति जी सहित मंचस्थ सभी मनीषीगण को, आप सभी सुधीजनों को प्रणाम करता हूँ। और बिना किसी भूमिका के जितना देर भूमिका बोलने में समय लगेगा उतने देर में हमारी दो तीन कविताएं निकल जाएगी इधर उधर। सज्जनों, चूंकि हास्य व्यंग्य की कविताएं लिखता हूँ और इसलिए लिखता हूँ, मेरा मानना है कि जो व्यक्ति 24 घंटे में पाँच बार ठहाके लगाकर हंसता हो उसे दिल का दौरा नहीं पड़ सकता। आप सब सुधीजन हैं। अब हंसने के साथ मुसीबत यह है, कुछ लोगों को हंसी आती है तो अपने बड़े पद के लिहाज से होठ उनके नहीं खुलेंगे, अंदर अंदर हंसी को चबा जाएंगे। मैंने देखा है, पचासों जगह देखा है, वो हंसी को चबा जाते हैं। <laughs> मन हो रहा है कि मुंह खोल दे, लेकिन कहें <laughs> हम लोग देहात में रहने वाले लोग हैं, देहातों में इसको मौगनवा हंसी हम लोग कहते हैं। ठहाके लगाकर हंसने का मतलब ये नाभि ऊपर नीचे हिलने लगे। ऐसा अगर पांच बार हंसते हैं तो आपको कोई बीमारी नहीं छू सकती। और इसीलिए हमने कहा है कि हंसना ही जीवन का सुख है, वर्तमान में प्राण हंसी है, दुश्मन नहीं दुश्मनी मारे, ऐसी अनुसंधान हंसी है, मन दिमाग में ऊर्जा भर दे, जड़ चेतन की जान हंसी है, लोभी कपटी धूर्त मूर्ख की करवाती पहचान हंसी है, और समरसता का बीज मंत्र यह सहज सरल आसान हंसी है, और प्राण वायु की आयु बढ़ाए सौम्य सत्य विज्ञान हंसी है। हंसने से आदरणीय शरीर की छत्तीस मांसपेशियां हरकत करती हैं, यौगिक क्रिया होता है और व्यक्ति तनाव मुक्त हो जाता है। इसलिए हंसना बहुत ही जरूरी है। साथ साथ ताली बजाना भी बहुत जरूरी है। देखिए, ताली बजाने से भी कोई बीमार नहीं पड़ता। आप तमाम यहाँ प्रबुद्धजन उपस्थित हैं, आपने किसी ताली बजाने वाले को कहीं हॉस्पिटल में नहीं देखा होगा। इसलिए मैं कहता हूं, मैं कहता हूं कि बाग वह बेकार है जिसमें नहीं माली मिले, शहर वह बेकार है जिसमें नहीं नाली मिले, ससुराल वह बेकार है जिसमें नहीं साली मिले, और महफिल वह बेकार है जिसमें नहीं। यह अलग बात है, आजकल मोबाइल का जमाना है, बहुत सारे लोग मोबाइल लिए हैं हाथ में, तो ताली तो बजा नहीं सकते। भाई एक हाथ तो आपका खाली है और आपके आगे वाले की पीठ खाली है, आप चाहें तो ताली का काम उससे भी चला सकते हैं जिन लोगों के हाथ खाली नहीं है। मैं सीधे सीधे, चूंकि हास्य व्यंग्य का कवि हूं और इसको अन्यथा बिल्कुल नहीं लिया जाए, केवल हंसने के मूड से आप सुने। एक वंदना जो अक्सर मंचों पर मैं किया करता हूं, और वंदना किसी देवी देवता की नहीं करता, बल्कि आदमी और आदमियत की वंदना करता हूं। थोड़ा मन मिजाज बनाने के लिए पढ़ रहा हूं, सुनिएगा, आनंद आएगा, तो बीच बीच में आपकी तालियां भी आ जाएंगी, अच्छा लगेगा मुझे। कि कविता की बात शुरुआत करने के लिए लंच मंच पंच को प्रणाम करता हूं मैं।
अभी अभी एडवांस में नहीं, पहले इस्तेमाल करिए तब विश्वास करिए। हम्म। कि कविता की बात शुरुआत करने के लिए लंच मंच पंच को प्रणाम करता हूं मैं। ओ आलसी यवारे हो शराबियों गजेड़ियों को दोनों हाथ जोड़ राम राम करता हूं मैं। ओ चमचे दलालो सूद खोरो घुस खोरो मुंह जोरो लत खोरो का कलाम करता हूं मैं। ये अच्छे लोगों की स्तुति मैं कर रहा हूं। आजकल समाज में इनकी अधिकता है बहुत ज्यादा। कि चमचे दलालो सूद खोरो घुस खोरो मुंह जोरो लत खोरो का कलाम करता हूं मैं। और दुष्ट बेईमान नीच मूर्खों के साथ साथ जूता चप्पल चोरों को सलाम करता हूं मैं। और उल्लुओं और गधों या बैलों को बार बार लगातार याद हर शाम करता हूं मैं। और जितने घोटाले बाज चालबाज धोखेबाज सबको नमन सरेआम करता हूं मैं। और गुंडे मूछ मुंडे, देखिए यहां जो लोग हैं इनको छोड़ के कह रहा हूं, दरअसल हमको सुरक्षित वापस भी जाना है। अब अब सही बता दूं, ये ये नाम तो अब मैं सोच रहा था कि मुछमुंडा नहीं है कहूंगा, लेकिन क्या करूं, अब ये कड़ी जुड़ गई है तो जवान फिसल जाता है। अब मजबूरी में मैंने कह दिया है, लेकिन मैंने कुछ लोगों को छूट दे दिया है, जैसे डॉक्टर, मास्टर, नेता, अभिनेता, छात्र, पुलिस, पत्रकार, ये लोग मूछ नहीं रखे तो ही अच्छे लगते हैं। बाकी कोई मूछ नहीं रखता तो मैं कहता हूं कि गुंडे मूछ मुंडे अर्धनारी दुराचारी अव्यभिचारियों की वंदना तमाम करता हूं मैं। और प्रेमी बादशाह मेरी कविता गवाह रहे, हास्य व्यंग लिखने का काम करता हूं मैं। और चार पंक्तियां निवेदित करता हूं कि सुनिए श्रीमान, मान मेरा जो बढ़ाएंगे तो स्वर्ग में सम्मान बिन मांगे आप पाएंगे। अभी नहीं जाने के बाद सुनिए श्रीमान, मान मेरा जो बढ़ाएंगे तो स्वर्ग में सम्मान बिन मांगे आप पाएंगे। और शुक्रिया के साथ उनके लिए दुआ करेंगे, वाह वाह करेंगे जो तालियां बजाएंगे। और सोने वाले सूरदास पेटूदास खाने वाले जाने वाले यार बार बार पछताएंगे। और दाद के भिखारी आशीर्वाद के पुजारी हम खुद ना हंसेंगे पर आपको हंसाएंगे। और ये ये चार पंक्तियां इस शर्त के साथ रखता हूं कि कविता हमारी सुनकर जो हंसेंगे नहीं, गूंगे बहरे पशु या पाषाण कहलाएंगे। देखिए आदरणीय कुलपति जी, आपको छोड़ के कह रहा हूं, <laughs> तो खतरा ज्यादा आप ही से है, आप नहीं भी हंसे कोई बात नहीं। कविता हमारी सुनकर जो हंसेंगे नहीं, गूंगे बहरे पशु या पाषाण कहलाएंगे। और साढ़ बोक भैंसे का जन्म होगा उनका जो आधी कविता के बीच उठ कर जाएंगे।
कि साढ़ बोक भैंसे का जन्म होगा उनका जो आधी कविता के बीच उठ कर जाएँगे और बातचीत शोर गुल करेंगे, वो बकरी या भेड़ का ही रूप अगले जन्म पाएँगे। बातचीत शोर गुल करेंगे, वो बकरी या भेड़ का ही रूप अगले जन्म पाएँगे। और पत्नी से मारनी तक खाएँगे, वो पाँच लात हूट जो करेंगे, मुझे मंच से भगाएँगे। देखिए आदरणीय, आपको छोड़ के कह रहा हूँ। और ये संचालक हैं, इनकी कृपा हुई है, इन्होंने बुलाया है, जब चाहे भगा दें। बाकी कोई आदमी हुट करता है तो हमने पंक्तियां निवेदित की। और सज्जनों, मैं ज़्यादातर छंदों के माध्यम से अपनी बात रखता हूँ। दो एक छंद चाहता हूँ आपके बीच निवेदित करना। भिन्न भिन्न जात वर्ग के लोग यहाँ उपस्थित हैं, एक छंद निवेदन के साथ पढ़ता हूँ, सुनिएगा। हास्य उत्पन्न नहीं भी हो तो भी सुनिएगा, अच्छा लगेगा आपको। कि जाति धर्म भाषा की दुहाई दे के आप कभी लोगों को बेकार गोल बंद मत कीजिए। जाति धर्म भाषा की दुहाई दे के आप कभी लोगों को बेकार गोल बंद मत कीजिए। और एकता अखंडता जरूरी राष्ट्रहित हेतु तोड़ने का कोई छल छंद मत कीजिए। और जाइए जुलूस में जरूर किंतु याद रहे तीर तलवार को पसंद मत कीजिए। और सच बोलने के बाद सूली चढ़ जाए किंतु सच की आवाज कभी बंद मत कीजिए। सच बोलने के बाद सूली चढ़ जाए किंतु। और एक छंद और निवेदित कर देता हूं इसी कड़ी के कि देश की अखंडता अक्षुण्ण रखने के लिए देशवासियों का योगदान भी जरूरी है। देश की अखंडता अक्षुण्ण रखने के लिए देशवासियों का योगदान भी जरूरी है। और जाति धर्म भाषा भेष भिन्न हो हमारी किंतु भाईचारा एकता का ज्ञान भी जरूरी है। और राजनीति आज जो समाज की संकीर्ण हुई शीघ्रता से इसका निदान भी जरूरी है। और आन बान शान स्वाभिमान को बचाने हेतु वीर बांकुरों का बलिदान भी जरूरी है। आन बान शान स्वाभिमान को बचाने हेतु। और एक छंद पढ़ता हूं, सुनिएगा। ये छंद हमने तब लिखा था जब अमेरिका और हिंदुस्तान की सेनाओं का युद्धाभ्यास बंगाल की खाड़ी में चल रहा था। उस समय ये छंद हमने कही, सुनिएगा। कि बढ़ती आबादी के कीटाणु परमाणु बम दोनों से ही विश्व बर्बाद होने वाला है। और अर्धनग्न नारियों के भेष ने संदेश दिया, वासना से आदमी आजाद होने वाला है। और जातिवाद संप्रदायवाद परिवारवाद वाद से ही बाद में विवाद होने वाला है। जातिवाद संप्रदायवाद परिवारवाद वाद से ही बाद में विवाद होने वाला है। और युद्धाभ्यास देख कर चीन कहने लगा कि हिंद अमेरिका का दामाद होने वाला है। कि युद्धाभ्यास देख कर चीन कह। और एक छंद पढ़ता हूँ, बात अमेरिका की आती है तो एक छंद मैं कह देता हूँ, सुनिएगा। तमाम देशों से तुलना करिए अपने हिंदुस्तान की।
कि मानता अमेरिका महान धनवान हूं मैं, डरते हैं दुनिया के लोग टकराने में। और चीन को यकीन है कि माल सबसे अधिक आज तो पड़ा हुआ है अपने खजाने में। और पाक अफगान या जापान की बिसात क्या है, हिंद की बराबरी करे कोई जमाने में। और जितना है माल सारी दुनिया के लाकरों में, उससे अधिक मंदिरों के तहखाने में। कि जितना है माल सारी दुनिया के लाकरों में, उससे अधिक मंदिरों के तहखाने में। और एक छंद पढ़ देता हूँ, चूंकि ये ये, ये अभी बताया गया कि जैसे तमाम सारे लोग पढ़े हैं। हाँ जी, एक छंद और पढ़ता हूँ, सुनिएगा, थोड़ा सा अलग हट करके पढ़ा, इसलिए पढ़ रहा हूँ कि एक छात्र से हमने एक दिन तारीख पूछी, बेटा आज तारीख कौन सी है? मोबाइल निकाला, बटन दबाया, तब बताया तारीख सत्रह है। अब दिमाग चकराया कि हम लोग दिन तारीख व्रत जानने के लिए भी मोबाइल अब निकालते हैं। ऐसे में सुनिएगा, छंद सुनिएगा कि सभ्यता के साथ संस्कार संस्कृति आज सारे लोग लैपटॉप में टटोलने लगे। सभ्यता के साथ संस्कार संस्कृति आज सारे लोग लैपटॉप में टटोलने लगे। और दिन या दिनांक माह वर्ष व्रत अपडेट जानने को रेट इंटरनेट खोलने लगे। और प्यार मनुहार सभी हो रहा मोबाइलों से कि प्रेमी प्रेमिका के संग संग डोलने लगे। और हाय रिंग टोन टेलीफोन युग आ गया तो सत्यवादी लोग रोज झूठ बोलने लगे। हाय रिंग टोन टेलीफोन युग आ गया तो। तिवारी जी आए थे, देखिए प्यार मोहब्बत की बहुत सारी बातें हो रही थी अभी, चूंकि मैं भी प्यार मोहब्बत को नज़दीक से समझता हूँ लेकिन कह नहीं पाता हूँ, इसलिए नहीं कह पाता हूँ कि इन लोगों के जैसे तुक ताल बैठाने का मेरा तजर्बा नहीं है। अब चूंकि जो श्रृंगार के कवि होते हैं वो तिल का ताड़ बना के कहते हैं, वो कहते हैं कि तेरे जुल्फों के साये में रहने को जी चाहता है। अरे भाई तू आदमी है कि जुआ है, ऐसा तो मैं कह ही नहीं सकता। मैं देखिए प्यार को कैसे परिभाषित कर सकता हूं, मैं कह सकता हूं ऐसे कि सुना है, सुना है इश्क में गधे भी सूखी घास खाते हैं। सुना है, सुना है इश्क में गधे भी सूखी घास खाते हैं, वो पागल लोग हैं जो प्यार में सल्फास खाते हैं। सुना है इश्क में गधे भी सूखी घास खाते हैं, वो पागल लोग हैं जो प्यार में सल्फास खाते हैं। और मोहल्ले में हमारे एक आशिक हैं बहत्तर के, रजाई ओढ़ कर बादाम च्यवनप्राश खाते हैं। ये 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 स्थिति है। अच्छा, जब बुढ़ापे की बात आई तो चार पंक्तियां और पढ़ दे रहा हूं, सुनिए कि जवानी जश्न में डूबी, लड़कपन खेल में बीते। एक नाम रखूंगा राधे माँ का। राधे माँ का इसलिए नाम रखूंगा कि एक उल्टी खबर आई थी कि कुछ दिनों के अंदर राधे माँ भी हवालात की हवा खाने वाली हैं। मुझे लगा कि क्यों ना उनको भी जोधपुर वाले में शिफ्ट कर दिया जाए। अब सुनिएगा चार पंक्तियां कि जवानी जश्न में डूबी, लड़कपन खेल में बीते, समय जो मेल से बाकी बचा फीमेल में बीते।
जवानी जश्न में डूबी, लड़कपन खेल में बीते, समय जो मेल से बाकी बचा फीमेल में बीते। सुबह सौराष्ट्र देहरादून दिन में, रात पूना में, कथा कहते कथानक की कहानी रेल में बीते। और सुना है बाप बेटे ने कि राधे माँ भी आएंगी, मनाते हैं कि हे ईश्वर बुढ़ापा जेल में बीते। मनाते हैं कि हे ईश्वर बुढ़ापा जेल में बीते। और सज्जनों बहुत बढ़िया लगा, बहुत अच्छा से बढ़िया से आप लोग सुन रहे हैं। अब प्रथम चक्र में देखिए दो तीन लोग और अभी बाकी हैं। अब इन लोगों को सुनने के बाद जब आप लोग मौका देंगे पुनः मैं सुना दूंगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता के जाऊं, सब सारे सुधी जन है, एक बानगी आपको बता के जाना चाहता हूं, क्योंकि ये राजभाषा का कार्यक्रम है, लेकिन हम लोग भोजपुरी भाषी क्षेत्र से आते हैं और भोजपुरी भाषी क्षेत्र का की एक बानगी आपके बीच इसलिए रखना चाहता हूँ कि मेरा मानना है भोजपुरी तमाम भाषाओं में बहुत ही समृद्ध है। एक एक शब्द के चालीस चालीस पचास पचास पर्यायवाची भोजपुरी में संभव है। मैं बताऊं आपको, आप देखें ये सर है, ये शरीर है, ये बीच की कड़ी दो इंच, तमाम विद्वत जन यहाँ हैं, लेकिन शायद आपको पता न हो भोजपुरी में इसे चौदह नामों से हम लोग जानते हैं। मोर, मलपट, टेडुआ, गर्दन, गला, गौर, फफेला, कंठ, नरेटी, नटई, गटई, घाटी, घेंट, घघेला। अब अब बताइए, आप लोग विश्वविद्यालय के लोग हैं, बताइए चौदह नाम आपको सही है तो आप लोग ताली ताली बजा के समर्थन करिए हमारा। भोजपुरी में हम लोग चौदह नामों से, क्यों सर? सर चौदह नामों से हम लोग जानते हैं। दर्द हो रहा हो, अंग्रेजी का विद्वान ज्यादा से ज्यादा कहेगा बड़ा पेन हो रहा है। भोजपुरी भाषी अगर है तो गड़ता, बोथता, चनकता, टपकता, छेदता, बेधता, करकता, अंगरता, झिंझिनाता, दुखाता, मिमोरता, गोड़ता, ऐसा तमाम सारे भोजपुरी में शब्द हैं। इसलिए भोजपुरी बहुत ही समृद्ध है। एक मुक्तक भोजपुरी पढ़ता हूँ, भोजपुरी मुक्तक, और उसके बाद अपना स्थान लेता हूँ। पुनः जब आप आदेशित करेंगे मैं हाजिर हो जाता हूँ। एक मुक्तक पढ़ता हूँ कि खेत के हुऔरी के बोवता केहू, खेत के हुऔरी के बोवता केहू, बोझा बीमारी के ढोवता केहू, आ रिंग टोन आयल मोबाइल में ऐसन की बाजत केहू के टोवता केहू। <laughs> बहुत धन्यवाद।
वाह, बहुत बहुत अभिनंदन। ये थे हास्य और व्यंग्य के बादशाह, बादशाह प्रेमी, सचमुच के बादशाह। और सबसे बड़ी विशेषता इनके, इनकी प्रस्तुति की थी कि इनका हास्य और व्यंग्य मल्टी डायमेंशनल था। कहीं विशुद्ध हास्य है, कहीं तीखा व्यंग्य है, कहीं राष्ट्र गौरव और स्वाभिमान है। देखिए हास्य कितनी तरीके से कहाँ कहाँ कैसे प्रस्तुत किया जा सकता है, इसको सीखना है तो बादशाह प्रेमी से हम जानेंगे। अद्भुत प्रस्तुति, बहुत ही सुंदर रहे। हम सब लोग मिलके प्रार्थना करें कि ईश्वर इनको चिर शांति प्रदान करे। बहुत ही अच्छा लगा इनको। अरे मैंने कहा क्षमा करेंगे नहीं। <laughs> बहुत ही अच्छा और सचमुच मैंने पहली बार सुना है बादशाह प्रेमी जी को हास्य। लेकिन एक बात बताऊं बादशाह जी आपको, आपने हास्य के तमाम लाभ बताए, स्नायु मजबूत होती है पीठ। बनारस में एक दूसरा लाभ भी है, शायद बनारस के लोग केवल जानते हैं। यहाँ के मारवाड़ी लोग जो हैं, खास करके बरसात के मौसम में जब उनको कब्ज उब्ज हो जाती है तो हास्य कवियों की बड़ी डिमांड बढ़ती है। हास्य कवि कविता सुनाता है, मोटे पेट लेकर मारवाड़ी लोग जोर से हंसते हैं और इस बहाने उनकी कुछ वायु बाहर निकलती है किसी रास्ते से। ये बड़ा लाभ है। आप इस लाभ के बारे में आपने नहीं बताया है। बनारस में आप आ जाएं तो इस लाभ में भी आपकी डिमांड हो जाएगी ज़्यादा। बहुत बहुत बधाई है आपको। और अब हमने कहा ना कि हम, जैसा इन्होंने भी कहा कि हो सकता है दूसरा दौर भी आए, हम पहली बार हम सभी रसों से परिचित होना चाहते हैं। आपने हास्य कविता के माध्यम से राष्ट्र के स्वाभिमान की भी बात कहा और सचमुच हंसना अलग है। हमारी सीमाओं पर जिस तरह के खतरे हैं, हमारे सैनिक, हमारे वीर सैनिक किस बहादुरी के साथ हमारी सीमाओं की रक्षा कर रहे हैं, तभी शायद हम चैन से सो भी रहे हैं। बनारस ही नहीं, प्रदेश ही नहीं, पूरे देश के जाने माने वीर रस के सिद्धहस्त कवि भूषण त्यागी मंच पर विराजमान है। यह गौरव है आज के इस समारोह का। एक सैनिक किस तरह से भारत माँ का गर्व ऊपर रखने के लिए अपने सीने पर गोली खाता है। उसकी माँ है, उसके पिता हैं, उसके बच्चे हैं, उसकी पत्नी है, लेकिन उसका राष्ट्र सबसे ऊपर है। और शायद इसीलिए जब हम आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे तो उस समय कवियों ने ही यह गाया था, जिसको न निज गौरव तथा निज देश का अभिमान हो, वह नर नहीं है पशु निरा और मृतक समान है। जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं वह पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। आइए थोड़ा हम वीरता की ओर, राष्ट्रभक्ति अभी नहीं, एक छोटी सी झलक देते हैं अपने छात्र से। शास्त्री तृतीय वर्ष के छात्र विक्रम सिंह शासनी, जिन्होंने एक सैनिक के माध्यम से अपनी बात कहा है। आपकी तालियां बरबस उठनी चाहिए विक्रम सिंह शासनी की तरफ।
मंचासीन विद्वज्जन तथा <clears throat> वरिष्ठ कवियों को श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए तथा यहाँ पे आए जितने भी श्रोतागण हैं उन सभी के लिए मैं उन सभी का हार्दिक अभिवादन करते हुए मैं अपनी पंक्तियाँ रखूँगा। आ, ये पंक्ति जैसे कि अभी आ, सर ने कहा कि जो एक सैनिक होता है उसके जीवन में कैसे कैसे पड़ाव आते हैं, तो ये वही है जो सैनिक जब सीमा पर लड़ते लड़ते शहीद होता है तो उसके अंतिम वचन कैसे रह, आ, कैसे रहेंगे, उस पर थोड़े मैंने लिखने का प्रयास किया है। आशा है आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आप लोगों को पसंद आए तो थोड़ा सा आशीर्वाद चाहूँगा।
<clears throat> खूब लड़ा रणभूमि, खूब लड़ा रणभूमि में, खूब लड़ा रणभूमि में वीरता अपनी दिखाई है, रक्त बहाकर अपना तिरंगे की शान बढ़ाई है। खूब लड़ा रणभूमि में वीरता अपनी दिखाई है, रक्त बहाकर अपना तिरंगे की शान बढ़ाई है। शत्रु दमन कर लेट गया धरा पर अपने, शत्रुओं का दमन कर लेट गया धरा पर अपने, देख माँ लाल ने तेरे सीने में गोली खाई है, देख माँ लाल ने तेरे सीने में गोली खाई है। <clears throat> रणभूमि का वो मंजर, रणभूमि का वो मंजर बहुत ही प्रलयकारी था, रणभूमि का वो मंजर बहुत ही प्रलयकारी था, फिर भी लाल तेरा अकेले दुश्मनों पर बारी था। दुश्मनों की लाशों पर चढ़कर, दुश्मनों की लाशों पर चढ़कर रण में तिरंगा लहराया है। जीवन बलिदान कर अपना माँ भारती का कर्ज चुकाया है। सीना छलनी है मेरा, मैं सीना छलनी है मेरा, लहूलुहान में लेटा हूँ। ये पंक्तियाँ जो सैनिक है वो अपनी माता के लिए अर्पित करता है। सीना छलनी है मेरा, लहूलुहान में लेटा हूँ, गर्व मुझे है माँ तुझ पर, मैं शेरनी का बेटा हूँ। सीना छलनी है मेरा, लहूलुहान में लेटा हूँ, गर्व मुझे है माँ तुझ पर, मैं शेरनी का बेटा हूँ। ये जो रक्त बहा है मेरा, ये जो रक्त बहा है मेरा, ये विजय तिलक की तैयारी है, माँ तेरे लाल ने आज की शत्रु सिंहों की सवारी है। <clears throat> सीना छलनी है मेरा, लहूलुहान में लेटा हूँ, माँ गर्व मुझे है माँ तुझ पर, मैं शेरनी का बेटा हूँ। ये जो रक्त बहा है मेरा, ये विजय तिलक की तैयारी है, ये जो रक्त बहा है मेरा, ये विजय तिलक की तैयारी है। माँ तेरे लाल ने आज शत्रु सिंहों की की सवारी है। माँ भारती की रक्षा कर तेरे दूध की लाज बचाई है, माँ भारती की रक्षा कर तेरे दूध की लाज बचाई है। देख माँ लाल ने तेरे आज सीने पे गोली खाई है। मत रोना शहादत पे मेरी, मत रोना शहादत पे मेरी, तूने मुझको शेर बनाया था। मत रोना शहादत पे मेरी, तूने मुझको शेर बनाया था। बिना सोचे देश के खातिर कुर्बान होना सिखाया था। मत रोना शहादत पे मेरी, तूने मुझको शेर बनाया था। बिना सोचे देश के खातिर कुर्बान होना सिखाया था। इस जन्म का ही नहीं अपना तो जन्मों का नाता है, इस जन्म का ही नहीं अपना तो जन्मों का नाता नाता है। रोना मत शहादत पे मेरे, तू तो शेर की माता है। इसके बाद सैनिक अपने वचनों में अपने पिता को याद करता है, अपने पिता के लिए कुछ पैगाम देता है।
रणभूमि की बलिवेदी पर, रणभूमि की बलिवेदी पर शहीदों में मेरा नाम होगा। रणभूमि की बलिवेदी पर शहीदों में मेरा नाम होगा। हुआ लाल मेरा शहीद, पापा को इसका अभिमान होगा। उनसे कहना मौत पे मेरी पलकों को अपने भिगोना मत, उनसे कहना मौत पे मेरी पलकों को अपने भिगोना मत, मेरी यादों को याद कर तन्हा होकर रोना मत। उनके ही आंगन से उनके लाल की अंतिम विदाई है, देख माँ लाल ने तेरे आज सीने पे गोली खाई है। अब इसके बाद उनकी अगली पंक्तियाँ जो है अपनी पत्नी के लिए, अपनी अर्धांगिनी के लिए है, तो आशा है आप लोगों को ये भी आ, पसंद आएंगी। उससे कहना कि मेरा ये पैगाम आया है, उससे कहना कि मेरा ये पैगाम आया है, उसका सिंदूर आज माँ भारती के काम आया है। ख्याल रखना मौत पे मेरी वो आंसू ना बहाए वो, ख्याल रखना मौत पे मेरी आंसू ना बहाए वो, सिंदूर उसका धन्य हुआ इसकी खुशियां मनाए वो। सत्कर्म है मेरे, सत्कर्म है मेरे जो ऐसी अर्धांगिनी पाई है, देख माँ लाल ने तेरे आज सीने पे गोली खाई है, देख माँ लाल ने तेरे आज सीने पे गोली। पत्नी माँ पिता को याद करने के बाद अभी भाई बहन बेटी परिवार के सदस्य हैं। इसके बाद वो अपने छोटे भाई को याद करते हुए चंद पंक्तियों में कहता है, देख अनुज, देख अनुज सब कुछ अब तेरी जिम्मेदारी है, देख अनुज सब कुछ अब तेरी तेरी जिम्मेदारी है, चला मैं चिर निद्रा की ओर, चला मैं चिर निद्रा की ओर, अब जागने की तेरी बारी है। सीना मेरा छलनी है लेकिन, सीना मेरा छलनी है लेकिन हृदय उदास तेरा है, अगले जन्म में मैं अनुज बनूंगा पक्का वादा ये मेरा है। सबसे बिछड़ने की, सबसे बिछड़ने की अजीब उदास ये बेला आई है, देख माँ लाल ने तेरे सीने पे गोली खाई है। अगली पंक्तियां बहन के लिए अर्पित करता हूं। बहन नहीं बेटी है मेरी, बहन नहीं बेटी है मेरी, हमारी प्रीत पुरानी है, भाई बहन का रिश्ता महान इसमें ताकत रूहानी है। बहन नहीं बेटी है मेरी, हमारी प्रीत पुरानी है, भाई बहन का रिश्ता महान इसमें ताकत रूहानी है। सोचा था कंधे पर रखकर तेरी सोचा था कंधे पर रखकर तेरी विदाई कराऊंगा, माथे पे तिलक लगाकर इस सावन तुझसे राखी बंधवाऊंगा। एक अकेला शहीद हुआ तेरे अब भी सैकड़ों भाई हैं, एक अकेला शहीद हुआ तेरे अब भी सैकड़ों भाई हैं, माँ से कहना लाल ने उसके सीने पे गोली खाई है, माँ से कहना लाल ने उसके सीने पे गोली खाई है।
सिपाही जब शहीद होता है उसके घर में अभी नवजात शिशु भी होते हैं कहीं, तो उसी के संदर्भ में है। अपनी बेटी के लिए वो कहता है चंद पंक्तियां, पापा पापा कहकर, पापा पापा कहकर जो कंधे पर चढ़ जाती थी, पापा पापा कहकर जो कंधे पर चढ़ जाती थी, प्यार भरी लोरी सुनकर मेरे गोद में ही सो जाती थी। कहना उससे जब पापा उसके तिरंगे में लिपटे आएंगे, कहना उससे जब पापा उसके तिरंगे में लिपटे आएंगे, सपने में आकर उसको परियों के देश ले जाएंगे। खुश रखना उसको सदा, खुश रखना उसको सदा, वो मेरी ही परछाई है, देख माँ लाल ने तेरे सीने पे गोली खाई है। अंतिम दो, अ, चार पंक्तियों से मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। माँ वसुंधरा के, माँ वसुंधरा के चरणों पर, माँ वसुंधरा के चरणों पर शीश अपना चढ़ाता हूँ, माँ वसुंधरा के चरणों पर शीश अपना चढ़ाता हूँ, अंतिम प्रणाम सबको मैं प्र-, महाप्रयाण पर जाता हूँ। माँ वसुंधरा के चरणों पर शीश अपना चढ़ाता हूँ, अंतिम प्रणाम सबको मैं महाप्रयाण पर जाता हूँ। तुम सबकी अनमोल यादें, तुम सबकी अनमोल यादें हृदय में मेरे समाई हैं, देख माँ लाल ने तेरे आज सीने पे गोली खाई है, देख माँ लाल ने आज तेरे सीने पे गोली।
बहुत बहुत बधाई। विक्रम सिंह शासनी थे। मैं कुलसचिव महोदय से अनुरोध करूंगा कि आप विक्रम सिंह शासनी और कुनगा जो हमारे विद्यार्थी रहे हैं वो भी आ जाएं। आप शाल प्रदान करके इनको आज अपना आशीर्वाद दें। हाँ। कुल सचिव प्रोफेसर आर के उपाध्याय जी ने हमारे दोनों छात्रों को, ये कुनगा गए क्या? चलिए ठीक है, जो गया वो खोया। अब हम ये मैंने विक्रम सिंह शासनी की कविता के माध्यम से एक राष्ट्रभक्ति की एक पृष्ठभूमि हमने तैयार किया। और अब इसके बाद जैसा मैंने पहले आपसे कहा था कि इस देश के जाने माने वीर और राष्ट्रीयता के कवि के रूप में मैं भूषण त्यागी जी को तब से जानता हूं जब इन्होंने बनारस में कविता लिखना शुरू किया था। पूरे दिल से कविता को लिखते हैं और कई दिल मिलाकर के दिलो जान से कविता को पढ़ते हैं, मतलब जान निकाल करके कविता को पढ़ते हैं। इन, ये इनकी ताकत है कविता की, राष्ट्रीय धारा की। लेकिन वीर रस के कवियों के साथ एक दिक्कत होती है कि जैसे भारत सरकार बिला वजह कश्मीर बॉर्डर पर और देश के बॉर्डर पर हजारों सैनिकों को रखी है, केवल वीर रस के कुछ कवियों को कह दे तो एक दो दिन के अंदर कविता के माध्यम से पूरे पाकिस्तान को नेस्तनाबूद कर दें और भारत पहुंच जाएगा वहां तक, कराची तक। ये, ये वीर रस के कवियों की ताकत हुआ करती है। भूषण त्यागी जी जब शुरू में कविता पढ़ना शुरू करते थे तो ताली थोड़ा कम बजती थी। इनका यह है कि नहीं, मैं जान निकाल के कविता पढ़ रहा हूँ तो ताली बजनी चाहिए। बहुत परेशान हुए तो एक दिन भोले भंडारी काशी विश्वनाथ को पकड़ करके रोने लगे कि मैं कविता पढ़ता हूँ, दिल निकाल कर कोई ताली नहीं बजाता है। बाबा तो भोले भंडारी निकले। उन्होंने कहा कि भाई क्या कष्ट है? तो इन्होंने बताया, कहे जा, आज के बाद तेरी कविता सुन करके जो ताली नहीं बजाएगा वो अगले जन्म में दरवाजे दरवाजे ताली बजाएगा। इसलिए भीषण त्यागी ललकार कर कहते हैं, अपने हाथ आप कुर्सियों पर बांध लें, लेकिन मैं जब कविता सुनाऊंगा तो आपको ताली बजानी होगी। मैं बहुत आदर के साथ आमंत्रित करता हूं भूषण त्यागी जी को।
परम पूज्य कुलपति महोदय, कुल सचिव उपाध्याय जी, हमारे सभी आमंत्रित कविगण, कवित्री द्वय, सम्मुख बैठे हुए सुधी श्रोता बंधुओं, इस काशी ने थोड़ा सा साउंड बढ़ाइए, थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, थोड़ा इको दे दीजिए। इस नगर ने मुझे बहुत कुछ दिया है और इस नगर ने बल्कि मुझे पूरे राष्ट्रीय फलक पर स्थापित किया है। और आप देखते होंगे टीवी चैनलों पर भी बहुत सारे ओज के या वीर रस के कवि आते हैं। मैं बिल्कुल उससे भिन्न <laughs> तरह का कवि हूँ, क्योंकि केवल हाथ पैर भांजना, पटक देना, तोड़ देना, फोड़ देना, मैं जहाँ तक मानता हूँ कि ये ओज की कविता नहीं होती। इसलिए हमने इसको बहुत अलग तरीके से जिया है। अगर आपको कभी अच्छा लगे, मेरी पंक्तियाँ आप तक पहुँच जाएं, तो सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि अब तक आप बहुत सारे कवियों की कविताओं पर तालियां बजाते रहे, एक बार अपने सम्मान में दोनों हाथ ऊपर उठा करके तालियां आप बजाएं, अपने सम्मान में बजाएं। अब बिना किसी भूमिका के मैं जैसे पहले अपने इष्ट से प्रार्थना करता हूँ, धीरे धीरे अपनी बात कह रहा हूँ। हमारे डॉक्टर साहब आज से नहीं चालीस वर्षों से हमारा दिशा निर्देशन कर रहे हैं। आप लोगों का स्नेह है, बहुत सारे आत्मीय अग्रज चले गए इस दुनिया से, आज उनको याद भी कर रहा हूँ। और कविता की आपने कहा कि कई चक्र सुनेंगे, लेकिन पहले ही मैं आपसे क्षमा प्रार्थना कर ले रहा हूँ कि एक अन्य कार्यक्रम के लिए पौने पाँच बजे मुझे यहाँ से निकल भी जाना है। बहुत स्नेह था इसलिए मैं समय मैंने दिया। अब बिना किसी भूमिका के अब मैं सीधे सीधे जो कुछ भी कहूँगा अपनी तुकबंदी में कहूँगा। इस देश का बहुत छोटा रचनाकार हूँ, ये अलग बात है कि देश ने मुझे बहुत काफ़ी सम्मान दिया है। पंक्तियाँ निवेदित हैं, देखें चार पंक्तियाँ। सबसे पहले, कि शिल्प देगा नया हुनर देगा, शिल्प देगा नया हुनर देगा, और वो मुझे लाजवाब कर देगा, वो मुझे लाजवाब कर देगा, और मुझको विश्वास उसकी रहमत पर, वो मुझे रोशनी से भर देगा, वो मुझे रोशनी से भर देगा। चार पंक्तियां पूरे देश को, पूरे अवाम को देता हूं। यह भी एक वो है, एक सलीका है कि दर्द सह लेना आह मत भरना, दर्द सह लेना आह मत भरना, और हंसता गुलशन तबाह मत करना, हंसता गुलशन तबाह मत करना, और जिससे इंसानियत हो शर्मिंदा, ऐसा कोई गुनाह मत करना, ऐसा कोई गुनाह मत करना। अपनी क्या स्थिति है, दिन में यात्रा में रहते हैं, रात को कविता पढ़ते हैं। पंक्तियां देखें कि कल न जाने कि हम कहाँ होंगे, कल न जाने कि हम कहाँ होंगे, और आप चाहेंगे हम वहाँ होंगे, आप चाहेंगे हम वहाँ होंगे, और उस जमी पर करेंगे हम सजदा, उस जमी पर करेंगे हम सजदा, जिस जगह आपके निशान होंगे, जिस जगह आपके निशान होंगे। तमाम प्रेम पर बात हुई, चार पंक्तियां मैं अपने तरीके से कहता हूं। देखिए, एक ओज का रचनाकार कैसे कह सकता है कि दिल से टूटा हूं तो टूटा ही सही, कि दिल से टूटा हूं तो टूटा ही सही, और तुमसे रूठा हूं तो रूठा ही सही, तुमसे रूठा हूं तो रूठा ही सही, तो प्रेम ही सत्य है जगत मिथ्या, प्रेम ही सत्य है जगत मिथ्या, और तुम कहो झूठ तो झूठा ही सही, तुम कहो झूठ तो झूठा ही सही। और अब शुरू होता हूँ जहाँ से निर्देशित किया है आदरणीय डॉक्टर साहब ने। चार पंक्तियाँ अपने शहीदों को याद करता हुआ आपसे भी निवेदन करता हूँ, आपसे भी कहता हूँ, बिल्कुल ताज़ा पंक्तियाँ पढ़ रहा हूँ। इस हाल में मुझे आना बहुत बार हुआ है, लेकिन बिल्कुल मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बिल्कुल ताज़ा पंक्तियाँ पढ़ रहा हूँ। देखें कि अंग्रेजों की हर मनमानी याद करो, अंग्रेजों की हर मनमानी याद करो, और भगत सिंह की अमर कहानी याद करो। अंग्रेजों की हर मनमानी याद करो, भगत सिंह की अमर कहानी याद करो। तो हंसते हंसते जिसने, हंसते हंसते जिसने खुद को मिटा दिया, हंसते हंसते जिसने खुद को मिटा दिया, और खुदी राम की चढ़ी जवानी याद करो, खुद राम की चढ़ी जवानी याद करो। और बिल्कुल ताजे संदर्भ से आपको जोड़ता हुआ मैं आगे बढ़ता हूँ। देखें आप, बहुत कम, अब मैं जानता हूँ कि वैसे मैंने तो लिख दिया था उसी दिन, लेकिन अब बहुत जबान पर ही बातें आएंगी, लेकिन आज मैं आप लोगों को गवाह बना करके पहली बार पढ़ रहा हूँ। देखें आप। अब घाटी में किसी नाम का अफलातून नहीं होगा, अब घाटी में किसी नाम का अफलातून नहीं होगा, अब घाटी में किसी नाम का अफलातून नहीं होगा। अब बहुत हो चुका और जवानों का अब खून नहीं होगा, बहुत हो चुका और जवानों का अब खून नहीं होगा। तो जाग उठा है अपना भारत, जाग उठा है अपना भारत, भारत का मुखिया बोला। जाग उठा है अपना भारत, भारत का मुखिया बोला। अब एक राष्ट्र में एक राष्ट्र है, एक राष्ट्र में दो कानून नहीं होगा। एक राष्ट्र है, एक राष्ट्र में दो कानून नहीं होगा। तो बहुत दिनों से छले गए हम, आगे नहीं छला जाए। बहुत दिनों से छले गए हम, आगे नहीं छला जाए। उग्रवाद की आग में, उग्रवाद की आग में हमको आगे नहीं तला जाए। उग्रवाद की आग में हमको आगे नहीं तला जाए। उग्रवाद की आग में हमको आगे नहीं तला जाए। तो भारत का यह संविधान, भारत का यह संविधान सारी दुनिया में न्यारा है। और किसी दुष्ट को अगर कष्ट है पाकिस्तान चला जाए। किसी दुष्ट को अगर कष्ट है पाकिस्तान चला जाए। और चार पंक्तियां दिल्ली कहती है, मैं नहीं कहता।
कि ऐ कश्मीर के लोगों सुन लो, ऐ कश्मीर के लोगों सुन लो, तुम अपन, ऐ कश्मीर के लोगों सुन लो, तुमसे कोई बैर नहीं। ऐ कश्मीर के लोगों सुन लो, तुमसे कोई बैर नहीं। अब पूरा हिंदुस्तान तुम्हारा, तुम अपने हो गैर नहीं। पूरा हिंदुस्तान तुम्हारा, तुम अपने हो गैर नहीं। तो जो तुमको उकसा करके, जो तुमको उकसा करके एक सैतालीस देते हैं, जो तुमको उकसा करके एक सैतालीस देते हैं, तो महबूबा अब्दुल्ला जैसे लोगों की अब खैर नहीं, लोगों की अब खैर नहीं। और चार पंक्तियां निवेदित करता हूं, देखें आप के कि अब दुनिया दुनिया को अपनी ताकत, पहले देखिए रचनाकार दुर्दस्ता होता है, पहले ही कह रहा हूं कि दुनिया को अपनी ताकत दिखलाएंगे, दुनिया को अपनी ताकत दिखलाएंगे, स्वाभिमान का अमर तराना गाएंगे, स्वाभिमान का अमर तराना गाएंगे। तो आजादी का जश्न तभी पूरा होगा, आजादी का जश्न तभी पूरा होगा, अब पीओके में जब झंडा फहराएंगे, पीओके में जब झंडा फहराएंगे। और अंत में एक जनगीत, मेरी आवाज़ कुछ रुधी रुधी है, मैं उस मूड में नहीं सुना पा रहा हूँ जैसे सुनाता हूँ, इसलिए कि मैं महसूस करता हूँ अनवरत कई रातों से जागरण चल रहा है। देखें पंक्तियाँ, पूरे हिंदुस्तान की स्थिति आज देखिए आप, और वहाँ से अपनी बात कह रहा हूँ। कहीं कोई समस्या है, कहीं कोई समस्या है, लेकिन मैं अपनी बात इन सारी समस्याओं को देखते हुए कि हिंदुस्तान को आज चाहिए क्या, पंक्तियां निवेदित हैं। आप थोड़े से अपने हाथ खोलें और <clears throat> कि डावाडोल स्थित है हिंदुस्तान की, डावाडोल स्थित है हिंदुस्तान की, और आंख इस पर है लगी सारे जहान की, और हो रही है साजिशें इसके शबाब पर, और धुंध छा गई है इसके आफताब पर। तो देशवासी जातियों में टूट रहे हैं और रहनुमा ही देश को अब लूट रहे हैं। तो देश का प्रणेता ही विष बीज बो रहा और खून के आंसू है हिंदुस्तान रो रहा। तो राणा और शिवा की आन बान चाहिए और घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए। अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए। तो रात रो रही है दिन बहुत उदास है, और चांद रो रहा है चांदनी उदास है, और हंसते हुए फूलों की हंसी उदास है, और किस तरह कहूँ मैं हर खुशी उदास है। तो इन सारी उदासी का जवाब चाहिए, और हिंसा नहीं प्यार की किताब चाहिए, और निर्दोषों की मौत का हिसाब चाहिए, और या तो फिर वतन को इनकलाब चाहिए, और या तो फिर वतन को इनकलाब चाहिए। तो पहले था जो फिर वही सम्मान चाहिए, अरे पहले था जो फिर वही सम्मान चाहिए, और घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए, अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए। तो मुंह खोले मुद्दा खड़ा है राम रोटी का, मुंह खोले मुद्दा खड़ा है राम रोटी का, और तन ढकने के वास्ते अपनी लंगोटी का। तो जहां चाहे राम का मंदिर बनाइए, और रोटी किस तरह मिलेगी ये बताइए, और नहीं तो बेकार जो रोटी न पाएंगे, और सारे सपने तोड़ के बागी हो जाएंगे। फिर संसद के दरवाजे उनकी टोलियां होंगी, और फिर तुम्हारी छाती उनकी गोलियां होंगी, अरे फिर तुम्हारी छाती उनकी गोलियां होंगी। तो उनकी भी खुशी का संविधान चाहिए, अरे उनकी भी खुशी का संविधान चाहिए, अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए, अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए। तो सुन रहा आसाम भी है हो गया सवाल, और उल्फा वाले रोज कर रहे नए बवाल, और केसर की क्यारी पे पाकिस्तान की नजर, और जल रहा है अभी भी बंदा बैरागी का घर। तो कह दो ये कश्मीर तो भारत की शान है, और ये अपना पंजाब तो गुरुओं की आन है। अरे पांव जो इन पर बढ़ेंगे तोड़ देंगे हम, और उठने वाली आंखों को भी फोड़ देंगे हम। अरे उठने वाली आंखों को भी फोड़ देंगे हम। तो युद्ध है निदान तो निदान चाहिए, अरे युद्ध है निदान तो निदान चाहिए, अरे युद्ध है निदान तो निदान चाहिए। अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए, अरे घायल हिंदुस्तान को मुस्कान चाहिए। जय हिंद, जय भारत।
अब आप मान गए ना, ये थे भूषण त्यागी, ओज वीर और राष्ट्र की आवाज का कवि। लेकिन एक खतरा होता है कि वीर रस का कवि जब कविता पढ़ता है ना तो झगड़ा न भी होना तो झगड़ा करा ही देगा वो। पाकिस्तान चाहिए, पीओके में झंडा गाड़ देंगे, जो ठीक ठाक चल रहा है उसमें गड़बड़ी जरूर पैदा कर देंगे। लेकिन आज के संदर्भ में मैं तो भूषण त्यागी को जानता था, इनकी एक बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक गीतों की सीरीज है भगत सिंह की पाती। भगत सिंह स्वयं भारतवासियों को एक चिट्ठी लिखते हैं। मैं चाहता था एक छंद दो छंद होना चाहिए उसको। क्या दर्द है भगत सिंह के सीने में, किस देश की आज़ादी के लिए भगत सिंह ने अपनी जान कुर्बान दी। खुदीराम बोस का उल्लेख किया, उसने अपनी जवानी कुर्बान कर दी। क्या इस भारत के लिए? नहीं, वो अलग संदर्भ है। भारत भूषण उस कविता के लिए पूरे देश में जाने जाते हैं। लेकिन जब हम कविता के रंगमंच पर होते हैं, जब हम कविता की दुनिया में होते हैं, तो बहुरंगी ये दुनिया है। कभी बादल उमड़ घोड़ा रहे हैं, कहीं बिजली चमक रही है, कहीं रात का घना अंधेरा है, लेकिन हमें वापस तो उसी गीतों की दुनिया में ही आना है। वीर रस का कवि कोई कविता पढ़ता है तो जो भाव भंगिमा बनती है। और एक चीज़ आपको बता दूं, इस समय जितने लोग सभागार हॉल में मौजूद हैं ना, वो कविता के सच्चे प्रेमी हैं। हल्के उल्के वाले लोग तो चले गए हैं, वो चले गए हैं। जो इस समय लोग मौजूद हैं वो असली कविता के प्रेमी हैं। कविता उनके दिल में है, कविता उनके कानों में बतिया रही है, इसलिए कविता का आनंद अब आएगा। और <clears throat> अभी हम लोगों को पूनम जी को सुनना है, लेकिन बहुत ही हमारे वरिष्ठ कवि जगदीश नारायण तिवारी लोकेश जी हैं, इनको कहीं जाना है। भूषण त्यागी जी ने भी कहा कि हमको भी जाना है। जाना तो सबको है, बात दूसरी है कि आपको पहले जाना है थोड़ा। <laughs> तो मैं चूंकि <laughs> लोकेश जी को जाना है, इसलिए बहुत ही वरिष्ठ कवि, और मुझे ऐसा लगा कि जो ओज का एक वातावरण तैयार किया है भूषण त्यागी ने, उससे हमें हठात खींच करके उस पायल की रुंझुन की तरफ, गीतों की तरफ ले आने की ताकत किसी में है तो लोकेश जी के पास है। हम लोकेश जी को सुने। श्री जगदीश नारायण लोकेश जी।
मंच पर जो ये त्रिवेणी विराजमान है, कुल सचिव महोदय, कुलपति महोदय और भूषण त्यागी की रचनाएं तो हम लोग बहुत सुनते रहे हैं। आज इन्होंने नए संदर्भ में जो कविता पढ़ी है, निश्चित रूप से वह महाकवि भूषण की याद दिलाती है। कम से कम इस पर तो आप तालियां बजा ही दीजिए। मित्रों, प्रोफेसर राम सुधार सिंह जी इस काव्य मंच का संचालन कर रहे हैं। बड़ा अच्छा लगा जब डॉक्टर साहब ने यह कहा कि कविता क्यों, कविता के लिए इतने लोग क्यों इकट्ठा हुए हैं। तो आपने कविता की व्याख्या की। कविता असत्य के आवरण को भेद कर सत्य से साक्षात्कार कराती है। लेकिन कविता क्यों अनिवार्य है हम लोगों के लिए? आवश्यक नहीं, अनिवार्य है। अगर हम में जिंदगी है तो हम में भूख है, हम में प्यास है। और मैं कविता के बारे में, जैसा प्रोफेसर राम सुधार सिंह जी ने कहा, मैं कविता के बारे में कविता की ही चार पंक्तियां आप लोगों को निवेदित करना चाहता हूं। कविता भूखों की रोटी है। कविता क्यों अनिवार्य है? अनिवार्य और आवश्यक हमारे विद्वान तो समझ ही रहे हैं, छात्र समझें कि कविता भूखों की रोटी है, प्यासों की है पानी। कविता भूखों की रोटी है, प्यासों की है पानी। दीन दुखी दलितों कुचलों की कविता राम कहानी। दीन दुखी दलितों कुचलों की कविता राम कहानी। कुछ मुक्तक से मैं इसलिए प्रारंभ करना चाहता हूं कि मुझे बड़ा सुखद लगा कि तिब्बती शिक्षण संस्थान में हिंदी भाषा राजभाषा का यह कार्यक्रम है, काव्य गोष्ठी है। तो इस पर गोस्वामी जी ने लिखा है, आप तो मनीषी हैं जो संचालन कर रहे हैं काव्य मंच का, कि उन्होंने कहा कि संत हृदय नवनीत समाना। संतों का हृदय जो है वह मक्खन की तरह है, नवनीत माने मक्खन। लेकिन गोस्वामी जी आगे लिखते हैं, कहा कबिन पर कहा न जाना। कवियों ने कहा जरूर है, लेकिन यह चीज उन्होंने सही नहीं कही है। क्यों? क्योंकि जो मक्खन है वो अपने ताप से पिघलता है और जो संत हृदय है वो दूसरे के दुख से पिघलता है। तो इस पर चार पंक्तियां मैं निवेदित करूंगा इसी संदर्भ में। लोग कहते हैं वो पत्थर दिल है, तो उन पत्थरों को भी प्रणाम करते हुए अभी एक हमारे पूर्व कवि मित्र पढ़ रहे थे, बड़ा अच्छा लगा कि सांस सांस पर पहरे क्यों हैं, सांस सांस पर पहरे क्यों हैं, घाव दिलों में गहरे क्यों हैं।
सांस सांस पर पहरे क्यों हैं, घाव दिलों में गहरे क्यों हैं, पत्थर भी पीड़ा सुनते हैं, कानों वाले बहरे क्यों हैं, पत्थर भी पीड़ा सुनते हैं, कानों वाले बहरे क्यों हैं। मित्रों, मैं जब राजकीय पॉलिटेक्निक फैजाबाद, अब तो अयोध्या है, अयोध्या पहले भी थी, वहाँ प्राचार्य था, तो मैंने अनुभव किया कि पत्थर भी बारिश होती, वर्षा होती, उसमें भीग जाते हैं, पत्थर भी धूप होती है उसमें तप जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। तो ये पत्थर कहना, ये शरद ऋतु में पत्थर ठंडे हो जाते हैं। तो ये उपमा जो कवियों ने दिया है या हमारे आचार्यों ने दिया है, वो मुझे ठीक प्रतीत नहीं हुई, इसलिए इस मुक्तक को फिर सुनिए इस संदर्भ में कि सांस सांस पर पहरे क्यों हैं, सांस सांस पर पहरे क्यों हैं, घाव दिलों में गहरे क्यों हैं, पत्थर भी पीड़ा सुनते हैं, पत्थर भी पीड़ा सुनते हैं, कानों वाले बहरे क्यों हैं। अब कान के बाद तो फिर आंख की बात आनी ही चाहिए। तो सच पर इतने फंदे क्यों हैं? जैसा भूषण त्यागी जी ने भी कहा कि हम सच को न कहना चाहते हैं, न सच को सुनना चाहते हैं और न सच को स्वीकार करना चाहते हैं। सच पर इतने फंदे क्यों हैं? आपको बड़ी सरल भाषा में हमारे विद्यार्थी भी हैं यहाँ पर, इसलिए अब वो मैं साहित्यिक गीत नहीं पढ़ना चाहता। सच पर इतने फंदे क्यों हैं, झूठे गोरख धंधे क्यों हैं? सच पर इतने फंदे क्यों हैं, झूठे गोरख धंधे क्यों हैं? चौराहों पर, जहां की अधिकतम लोग आते जाते हैं, चौराहा, चौराहों पर सड़ती लाशें आंखों वाले अंधे क्यों हैं? चौराहों पर सड़ती लाशें आंखों वाले अंधे क्यों हैं? और देखिएगा, रचनाकार, हर तरह की रचनाएं होती हैं, काव्य रचनाएं होती हैं। यह जो प्रेक्षागृह बना है ये भी हा-, किन्हीं हाथों नहीं बनाया है, जहां यह काव्य पाठ हो रहा है। हाथों से रचना करना है। मेरे वे, अ, मित्र क्षमा करेंगे, मैंने ऐसे लोगों को देखा है इसलिए बंद लिखना पड़ा कि ईश्वर ने दोनों हाथों में दस अंगुलियां दी हैं और मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा कि दसे, दसों अंगुलियों में वो मूंगे पहनते हैं, रत्न पहनते हैं। मैंने एक हमारे बड़े, अ, सहज मित्र हैं, मैंने उनसे कहा कि बताइए कि जब ये मूंगे और रत्न अपना भविष्य नहीं बना पाए तो आपका भविष्य कितना बनाएंगे। उस पर यह संदर्भ है, सुने कि हाथों से रचना करना है, हाथों से रचना करना है, उंगली में फिर मूंगे क्यों हैं? हाथों से रचना करना है, उंगली में फिर मूंगे क्यों हैं?
है जुबान सबके मुंह पर में, है जुबान सबके मुंह में फिर, है जुबान सबके मुंह में फिर, बने हुए ये गूंगे क्यों हैं, बने हुए ये गूंगे क्यों हैं। और मित्रों, एक चार पंक्तियां अपने परिचय में, डॉक्टर राम सुधार सिंह जी तो बहुत अच्छा संचालन, बहुत अच्छा परिचय दे रहे हैं। मैं मंच का भी जो मनीषीगण हैं और हमारे प्राचार्य आचार्यगण हैं और हमारे विद्यार्थी, सबका परिचय इन चार पंक्तियों में देना चाहता हूं कि मैं सुमन सौरभ कहीं हूं, मैं सुमन सौरभ कहीं हूं, कहीं चंदन गंध हूं। मैं सुमन सौरभ कहीं हूं, कहीं चंदन गंध हूं, क्रौंच का क्रंदन कहीं हूं। आदि कवि वाल्मीकि को प्रणाम करती हुई पंक्तियां, यत क्रौंच मिथुनादेकम अवधि काम मोहितम। यहीं से पहली वह आदि कवि ही वाल्मीकि जी माने जाते हैं, यही आदि कविता है। इन इस मुक्तक में उनको प्रणाम भी मैं कर रहा हूं कि मैं सुमन सौरभ कहीं हूं, कहीं चंदन गंध हूं। मैं सुमन सौरभ कहीं हूं, कहीं चंदन गंध हूं, क्रौंच का क्रंदन कहीं हूं, आदि कवि का छंद हूं। क्रौंच का क्रंदन कहीं हूं, आदि कवि का छंद हूं। और आप सभी का स्वागत चार पंक्तियों में, नए संदर्भों में। आप सभी के शुभागमन से नवजीवन संचार हुआ है। आप सभी के शुभागमन से नवजीवन संचार हुआ है। फूलों की क्या बात करूं मैं, कांटों से भी प्यार हुआ है। फूलों की क्या बात करूं मैं, कांटों से भी प्यार हुआ है। और जीवन में मित्रों अनेक विसंगतियां हमारे कवि मित्रों ने उसे रेखांकित भी किया। मैं चार पंक्तियां इस पर भी पढ़ना चाहूंगा कि फूल, ये कितने अच्छे गमले लग रहे हैं, लेकिन जो इसको पुष्पित पल्लवित कर रहा है उसकी भी हमें याद रखनी चाहिए, माली की, कि फूल खिलाने वालों के चेहरे मुरझाए हैं, फूल खिलाने वालों के चेहरे मुरझाए हैं, अन्न उगाने वालों को हम भूखा पाए हैं, जो जीवन को जग को जगमग देते हैं दिवाली, उनके हिस्से में केवल अंधियारे आए हैं, उनके हिस्से में केवल अंधियारे आए हैं। इस मुक्तक को फिर मैं सुनाना चाहूंगा, फिर सुनिए ध्यान से, कि फूल खिलाने वालों के चेहरे मुरझाए हैं, अन्न उगाने वालों को हम भूखा पाए हैं, जो जीवन को जग को जगमग देते हैं दिवाली, उनके हिस्से में केवल अंधियारे आए हैं। आज यह sarnath की धरती पर यह काव्य गोष्ठी हो रही है, जहां से गौतम बुद्ध ने शांति, प्रेम और अहिंसा की बात कही। आज वो उस संदर्भ में और विश्व में के संदर्भ में जो आज आतंकवाद चारों ओर व्याप्त है, उस पर एक छोटी सी रचना चार पंक्तियों की ही सुने कि दसों दिशाएं शाप दे रही जैसे ऋषि दुर्वासा, दसों दिशाएं शाप दे रही जैसे ऋषि दुर्वासा, बंदूकें अब बांच रही हैं जीवन की परिभाषा, बंदूकें अब बांच रही हैं जीवन की परिभाषा। और एक मुहावरे, इस काव्य मंच पर मुहावरे की मुहर लगा करके मुक्तक समाप्त करूंगा। इसके बाद एक हिंदी के संदर्भ में, क्योंकि यह बड़ा अच्छा है कि राजभाषा कार्यान्वयन समिति जो है यह काव्य गोष्ठी केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान में आयोजित हो रहा है। बड़ा सुखद अनुभव हो रहा है। हम लोग अनेक काव्य मंचों से और दूरदर्शन से, आकाशवाणी से काव्य पाठ करते हैं, लेकिन यहाँ आकर के बड़ा, अ, बड़ी अलौकिक अनुभूति हो रही है। ये मुहावरे हमारे विद्यार्थियों के लिए है, वो आचार्य और शास्त्री स्तर के भी डॉक्टर साहब ने बताया कि इसमें छात्र हैं। हो गई है हिरन, आवाज की जिंदगी को भी परिभाषित कर रहा है यह मुक्तक। हो गई है हिरन हर पल की हंसी, इसमें सारे मुहावरे हैं, डॉक्टर साहब आप तो मनीषी हैं। हो गई है हिरन हर पल की हंसी, हाथ के तोते कहीं सब उड़ गए हैं। हो गई है हिरन हर पल की हंसी, हाथ के तोते कहीं सब उड़ गए हैं। हाथियां तो दिख रहे हैं श्वेत सब, व्हाइट एलिफेंट्स, हाथियां तो दिख रहे हैं श्वेत सब, सांवले सागर से परवे जुड़ गए हैं, सांवले सागर से परवे जुड़ गए हैं। डॉक्टर साहब का अनुरोध है फिर से इसे पढ़ा जाए। हो गई है हिरन हर पल की हंसी, हो गई है हिरन हर पल की हंसी, किसी होठ पर हंसी है ही नहीं। हो गई है हिरन हर पल की हंसी, हाथ के तोते कहीं सब उड़ गए हैं। हाथियां तो दिख रहे हैं श्वेत सब, हाथियां तो दिख रहे हैं श्वेत सब, सांवले सागर से परवे जुड़ गए हैं, सांवले सागर से परवे जुड़ गए हैं। और एक, अ, माँ सरस्वती के वरद पुत्रों के नाम एक छोटा सा नन्हा सा गीत प्रस्तुत करके अपना काव्य पाठ समाप्त करूंगा, क्योंकि मुझे एक राजभाषा के कार्यक्रम में एयरपोर्ट पर जाना है। हम समय हस्ताक्षर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं। हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं, हम मरुथल के जलधर हैं। देखिए, जहां अगर समुद्र में वर्षा हो रही है उसका क्या महत्व है, लेकिन जो सूखी धरती है, बंजर धरती है, अगर वहां वर्षा हो रही है तो उसका महत्व है। तो कवि या ऐसे ही कलाकार हैं कि हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं, हम मरुथल के जलधर हैं, बादल, हम मरुथल के जल, जलधर हैं, हम रस निर्झर हैं। वाल्मीकि के हम वंशज हैं, अपना परिचय कवि दे रहा है, वाल्मीकि के हम वंशज हैं, हम हैं वही निराला, महाप्राण निराला। वाल्मीकि के हम वंशज हैं, हम हैं वही निराला, जिसने जीवन भर पिया है केवल विष का प्याला। हम कांटों का हार पहनते, पंक्तियां ध्यान से सुनिए, हम कांटों का हार पहनते देते कुसुमाकर हैं, हम कांटों का हार पहनते देते कुसुमाकर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं। हम हैं हंस शारदा माँ के, माँ सरस्वती के हंस हैं, नीर क्षीर विवेक से मंडित हंस। हम हैं हंस शारदा माँ के, ज्यों अलमस्त कबीरा, हम हंसकर विष प्याला पीते जैसे पी थी मीरा, हम हंसकर विष प्याला पीते जैसे पी थी मीरा। और एक नया रूपक विद्यार्थियों के लिए, समय के लिए अनेक रूप उपमाएं और रूपक हैं, एक नया रूपक आप सुनिए कि हमें न समय सर्प डस सकता। आज भी महाप्राण निराला, मीरा, रसखान, कबीर सबको याद किया जा रहा है। हमें न समय सर्प डस, डस सकता, काल जयी स्वर हैं। ये स्वर काल जयी हैं, इनको काल भी नहीं जीत सकता। हमें न समय सर्प डस सकता, काल जयी स्वर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं। सूर एक, मुझे डॉक्टर साहब श्लेष अलंकार बड़ा प्रिय है और आप तो मनीषी हैं। सूर सदृश है दृष्टि हमारी, हिंदी साहित्य का सूर महाकवि सूर, सूर्य जो सबको प्रकाश और ऊर्जा देते हैं, शूरवीर और अंधी जिंदगी, चारों को समन्वय करता हुआ यह बंद सुनिए कि सूर सदृश है दृष्टि हमारी, तुलसी जैसी माला। भक्त काल के कवियों को प्रणाम करती हुई पंक्तियां कि सूर सदृश है दृष्टि हमारी, तुलसी जैसी माला, हम पीयूष में परिवर्तित कर देते विष का प्याला, हम पीयूष में परिवर्तित कर देते विष का प्याला। वसुधा पर हम सुधा लुटाते, वसुधा पर हम सुधा लुटाते, शेष सभी विषधर हैं, हम सर्जन करते वसंत का, शेष सभी पतझर हैं। और हंस वाहिनी के भूषण हम, फिर श्लेष आ गया, महाकवि भूषण, हंस वाहिनी मां सरस्वती के अलंकार, हंस वाहिनी के भूषण हम, हम रसखान बिहारी, रसों के खान रसखान महाकवि। हंस वाहिनी के भूषण हम, हम रसखान बिहारी, सत्यम शिवम सुंदरम स्वर से हम शोभित फुलवारी। केवल एक अमर हैं हम, शेष सभी नश्वर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं। और अंतिम पंक्तियां हैं, देव हमी मतिराम हमी हैं, देव हमी मतिराम हमी हैं, हम रहीम रत्नाकर। देव हमी मतिराम हमी हैं, हम रहीम रत्नाकर, भारतेंदु हरिऔध हमी हैं, हम केशव पद्माकर।
महादेव, छायावादी कवियों को प्रणाम कर रहा हूं कि महादेव के हम प्रसाद हैं, महादेव के हम प्रसाद हैं, पंत हम ही दिनकर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं, हम बाजों की बस्ती में भी, गौतम बुद्ध का संदेश देखिए अगली पंक्तियों में कि हम बाजों की बस्ती में भी शांत कपोत उड़ाते, हम बाजों की बस्ती में भी शांत कपोत उड़ाते, फांसी के फंदों पर भी हम झूम झूम कर गाते, मिटा न सकता हमको कोई, हम ऐसे अक्षर हैं, अक्षर जिसका क्षरण न हो, मिटा न सकता हमको कोई, हम ऐसे अक्षर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं। और अंतिम बंद है कि कबीर को समर्पित है ये कि हम संस्कृत के संरक्षक हैं, हम संस्कृति को के संरक्षक हैं, जनसत्ता संवाहक हैं, हम संस्कृत के संरक्षक हैं, जनसत्ता संवाहक हैं, अनहद नाद ध्वनित करते जो हम ऐसे स्वर साधक हैं, अनहद नाद ध्वनित करते जो हम ऐसे स्वर साधक हैं, कौन नाप सकता है हमको, कौन नाप सकता है हमको, हम अनंत अंबर हैं, हम समय हस्ताक्षर हैं, हम शाश्वत स्वर हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। यह आज की यह कवि गोष्ठी पूरी तरह से सफल हुई, समर्थ हुई, इसके साक्षी आप सभी हैं और इसके प्रमाण हैं यहाँ मंच पर उपस्थित स्वयं कुलपति जी, कुलसचिव महोदय, सामने बैठे हुए प्रोफेसर धर्मदत्त चतुर्वेदी जी, हम सबके आदरणीय डॉक्टर देवराज सिंह जी, अभी वांगचू दोरजे नोगी जी गए, संपेल जी यहाँ उपस्थित हैं, राजेश मिश्रा जी हैं, हमारे असिस्टेंट रजिस्ट्रार साहब हैं। ये प्रमाण है इस। लेकिन जो दुकानदार होता है ना, अपने सबसे बढ़िया माल को अंत के लिए छिपा के रखता है, इसलिए थोड़ी देर तक और प्रतीक्षा करिए। अभी लोकेश जी ने संकेत भी किया कि गीत कहाँ पहुंची। गीत की यात्रा नवगीत तक गई है। केवल गीत प्रेम मोहब्बत तक नहीं सीमित है, आज के जीवन की जो विसंगति है, दो पंक्ति आपने बहुत अच्छी कही है कि हो गई है हिरन, एक पल की हंसी आज गायब हो गई है। हम भीतर दर्द से कितने परेशान हैं, हास के तोते कहीं पर उड़ गए हैं। यह यात्रा गीत से नवगीत की यात्रा है। हमारे संयुक्त परिवार टूट रहे हैं, हम बड़े बड़े महल बनाते चले जा रहे हैं, बहुमंजिली इमारतें बने चले चले जा रहे हैं, उसमें रहने वाले कौन हैं एक दूसरे से परिचय नहीं है।
एक बहुत अच्छी किसी की पंक्ति है कि अगर हम, अगर तुम्हारे घर के बगल में कोई लाश पड़ी हो और तुम हास के गीत गा रहे हो तो मुझे तुमसे कुछ नहीं कहना है। यह आज के जीवन की विसंगति है। हम भीड़ जितनी बढ़ रही है, हृदय की दूरियां उतनी दूर होती चली जा रही हैं। यह आज के जीवन की विसंगति है और यही आज के नवगीत का विषय है। हमारे बीच में हिमांशु उपाध्याय जी, जो एक वरिष्ठ पत्रकार रहे हैं और नवगीत के जाने माने हस्ताक्षर रहे हैं, उनकी कुछ पंक्तियों के साथ मैं उनको आमंत्रित करता हूं। आज हमने भी क्या रद्दो बदल देखा, आपकी निगाहों में गैरों का दखल देखा, शाम जिनके पंजों में खून सी सनी गुजरी, शाम जिनके पंजों में खून सी सनी गुजरी, सुबह उनके हाथों में हमने गंगा जल देखा। यह दोहरापन है, उस दोहरेपन को नवगीत विसंगत कर रहा है हिमांशु जी। और इसके बाद हम लोग पूनम श्रीवास्तव जी हैं, शायद जिस सुंदर चेहरे से कविता की शुरुआत हुई है उसी से हम उसके समापन की तरफ ले जाएंगे।
बहुत धन्यवाद आदरणीय राम सुधार सिंह जी, आदरणीय कुलपति जी, कुल सचिव जी, तिब्बती संस्थान के प्रोफेसर्स, छात्र, पूरा परिवार, कवि मित्र साथी, मैं आप सबको प्रणाम करता हूँ। बहुत समय हो चुका है और मैं जल्दी जल्दी में छोटी छोटी एक दो छोटे छोटे एक दो गीत आपके समक्ष रखूँगा। आ, पहले एक मुक्तक की <clears throat> सच और झूठ की बात हो रही थी यहाँ। मैं अपने नज़र मैंने अपने नज़र से सच और झूठ को आ, कैसे देखा है चार पंक्तियों में कि आदमी आईना नहीं होता, आदमी आईना नहीं होता, वक्त को कुछ मना नहीं होता। आदमी आईना नहीं होता, वक्त को कुछ मना नहीं होता, और झूठ की उम्र बस तभी तक है, झूठ की उम्र बस तभी तक है जब तक सच से सामना नहीं होता। झूठ की उम्र बस तभी तक है जब तक सच से सामना नहीं होता। आदमी आईना नहीं होता, वक्त को कुछ मना नहीं होता, झूठ की उम्र बस तभी तक है जब तक सच से सामना नहीं होता। और एक एक मुक्तक और देखें कि उनका आना हुआ उनका जाना हुआ, उनका आना हुआ उनका जाना हुआ, कुछ पल के लिए मुस्कुराना हुआ। उनका आना हुआ उनका जाना हुआ, कुछ पल के लिए मुस्कुराना हुआ, पत्थर जब चले और भी लोग थे। उनका आना हुआ उनका जाना हुआ, कुछ पल के लिए मुस्कुराना हुआ, पत्थर जब चले और भी लोग थे, पर हर बार मैं ही निशाना हुआ। पत्थर चले और भी लोग थे, पर हर बार मैं ही निशाना हुआ। और अब आइए एक छोटा सा गीत, एक नवगीत की एक कुछ कुछ पंक्तियां दे रहा हूँ। ज़िंदगी को मैंने किस तरह से देखा है, हम सब अपनी अपनी ज़िंदगी जी, ज़िंदगी जीते हैं कि <clears throat> छोटे छोटे पूरों की गांव जिंदगी, जिंदगी है क्या? छोटे छोटे पूरों की गांव जिंदगी, कितनी अपरिचित पड़ाव जिंदगी। छोटे छोटे पूरों की गांव जिंदगी, कितनी अपरिचित पड़ाव जिंदगी। नदी में भंवर है भंवर में फंसी, नदी में भंवर है भंवर में फंसी, दोस्तों ये कागज की नाव जिंदगी, दोस्तों ये कागज की नाव जिंदगी, छोटे छोटे पूरों की गांव जिंदगी। और क्या है जिंदगी कि धूप जैसी जलती है छाँव जिंदगी, धूप जैसी जलती है छाँव जिंदगी, टूटे हुए कांच पे पाँव जिंदगी, धूप जैसी जलती है छाँव जिंदगी, टूटे हुए कांच पे पाँव जिंदगी। धुआं धुआं सपने सपनों की हद में, धुआं धुआं सपने सपनों की हद में, गीली है लकड़ियाँ अलाव जिंदगी, गीली है लकड़ियाँ अलाव जिंदगी, छोटे छोटे पूरों की गांव जिंदगी। और कविता लंबी है लेकिन मैं चार पंक्तियों में से ख़त्म कर रहा हूँ कि एक व्यक्ति, हम सब जीते हैं, लेकिन यदि बहुत गंभीरता से हम विचार करें, अकेले में विचार करें, तो हमें लगता है कि अपने को छोड़कर हम सबके लिए जीते हैं। ये बात कहने की हमने कोशिश की और उस बदले में उसको मिलता क्या है, यह नितांत वैयक्तिक भी हो सकता है, लेकिन आज की सबसे बड़ी विसंगति भी है इन पंक्तियों में कि <clears throat> अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, खुद से बेगाना बर्ताव जिंदगी, अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, खुद से बेगाना बर्ताव जिंदगी। उन दुश्मनों से उम्र भर जूझती रही, <laughs> दुश्मनों से उम्र भर जूझती रही, अपनों से हार गई दाम जिंदगी, अपनों से हार गई दाम जिंदगी, छोटे छोटे पूरों की गाँव जिंदगी। और कहें तो एक छोटा सा गीत अगर आप लोग इजाज़त दें संचालक महोदय। मैंने मैं हम लोग बहुत दिनों से साथ हैं, दो मिनट और लूँगा आप लोगों का। डॉक्टर राम सुधार सिंह जी को आज मैंने पहली बार जाना, पिछले कई वर्षों से हम लोग साथ हैं और विद्वत गोष्ठियों का संचालन करते हैं, हमने इनको देखा है, हमने क्या पूरा भारतवर्ष मानता है। लेकिन आज मैंने यह महसूस किया कि कवियों को अगर कोई पानी पिला सकता है इस शहर में तो डॉक्टर राम सुधार सिंह जी। अपने संचालन में इन्होंने उस उस हर कवि को जवाब दिया है जो अपने को चतुर समझते हुए इनकी तरफ कटाक्ष किया जिसने। बहुत बहुत आपका आभार और बहुत अच्छा लगा। एक एकदम ताज़ा गीत है, छोटा सा, बहुत छोटा सा है। उसके पहले चार पंक्तियां राजभाषा को लेकर बात हो रही थी कि हंसनी चाहिए मुस्कुरानी चाहिए, हंसनी चाहिए मुस्कुरानी चाहिए, फिर वही सूरत पुरानी चाहिए। हंसनी चाहिए मुस्कुरानी चाहिए, फिर वही सूरत पुरानी चाहिए। आपकी जो अड़चने हैं आप जानिए, आपकी जो अड़चने हैं आप जानिए, हिंदी अपने आसन पर आनी चाहिए। आपकी जो अड़चने हैं आप जानिए, हिंदी अपने आसन पे आनी चाहिए। और <clears throat> अंत में एक छोटा सा गीत एकदम ताज़ा है कि रेशम रेशम पालने की डोरी ले गया, रेशम रेशम पालने की डोरी ले गया, मीठी मीठी थपकी लोरी ले गया। कुल आठ पंक्तियों की एक छोटी सी कविता है, इसमें हमने बात कहने की कोशिश की है कि रेशम रेशम पालने की डोरी ले गया, मीठी मीठी थपकी लोरी ले गया। कौन ले गया अपना चंदा मामा, कौन ले गया अपना चंदा मामा, दूध भात वाली कटोरी ले गया। कौन ले गया अपना चंदा मामा, दूध भात वाली कटोरी ले गया। हम सभी गांव से जुड़े हैं, कहने की कोशिश की है कि माटी खपरेल निग हस्तों वाला घर, माल बन रहे हैं, हम गांव से दूर हो रहे हैं। माटी खपरेल निग हस्तों वाला घर, दलान आंगन अरगनी ओरी ले गया।
दलान आंगन अरगनी ओरी ले गया, कौन ले गया वो आजी का हुक्का। किसी ने, आ, हमको लगता है सबने जाना होगा, देखा होगा कि कौन ले गया वो आजी का हुक्का, बकरी छाता बाबा की झोरी ले गया। कौन ले गया वो आजी का हुक्का, बकरी छाता बाबा की झोरी ले गया। बैल हल हर वाहे गुड़ वाला रस, बैल हल हर वाहे गुड़ वाला रस, पन घट से गगरी गोरी ले गया। बैल हल हर वाहे गुड़ वाला रस, पन घट से गगरी गोरी ले गया। और गांव में खेल होते थे, उनको बांधने की कोशिश की है। अंतिम पंक्तियां हैं कि छल कबड्डी हा गुड़ कंचा बर गत्ता, छल कबड्डी हा गुड़ कंचा बर गत्ता, गुल्ला डंडा उड़ा बल जोरी ले गया, गुल्ला गुल्ली डंडा उड़ा बल जोरी ले गया। और अंत में कि कौन ले गया निष्ठुर प्रेम गांव का, कौन ले गया निष्ठुर प्रेम गांव का, छोड़ गया चकवा चकोरी ले गया, छोड़ गया चकवा चकोरी ले गया। कौन ले गया अपना चंदा मामा, कौन ले गया अपना चंदा मामा, दूध भात वाली कटोरी ले गया, रेशम रेशम पालने की डोरी ले गया, मीठी मीठी थपकी लोरी ले गया। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी को। आ, एक बात स्पष्ट आपसे कह दूं, आपने हिमांशु जी ने जो कहा, मैं कतई संचालक उंचालक नहीं हूं और कविता का तो बिल्कुल नहीं हूं, क्योंकि कवि ही नहीं हूं। कवि मनीषी होता है, कवि स्वयंभू होता है। मैं तो एक सामान्य विद्यार्थी हूं, इसलिए बहुत प्रणम्य भाव से अनुरोध करता हूं, यहाँ आना है, रहना है तो डॉक्टर रामजी सिंह जी के आदेश को मानना है। शायद इसीलिए अब मैं क्या करूं, मेरी मजबूरी समझिए कि ये करा रही है मुझे। तो अभी हम कविता के बिल्कुल समापन की तरफ हैं। हम अपने विद्यार्थियों की भी स्थिति समझ रहे हैं, पाँच बजे उनको कहीं जाना है और कुलपति जी चाहते हुए भी अत्यंत संकोच से बैठे हुए हैं। लेकिन हम अंतिम में पूनम श्रीवास्तव जी को, जिन्होंने सरस्वती वंदना किया था, लेकिन उसके पहले हमारे पास एक विश्व प्रकाश जी हैं, शायद शोध सहायक हैं, उनसे ज़रूर अनुरोध करूंगा कि आप आवें और अपनी फूल वाली कविता की कुछ पंक्तियां सुना दें, और फिर हम अंत में पूनम जी को सुनेंगे, फिर हम कुलपति जी से आशीर्वाद लेंगे और धन्यवाद प्रकाश।
श्रद्धेय कुलपति महोदय, एक छोटी सी कविता सुना रहा हूँ। ये एक पिता की अपने पुत्री के प्रति भावना है। मेरी बच्ची फूल न बनना, फूल बनी तो झड़ना होगा, या तुझको डाली से हटकर गुलदस्ते में पड़ना होगा। मेरी बच्ची फूल न बनना, फूल बनी तो कोई माली तुझको आकर ले जाएगा, मूरत हो या द्वार किसी का सज्जा करने लटकाएगा, साँझ ढले फिर कूड़े में पड़ तिल तिल करके सड़ना होगा। मेरी बच्ची फूल न बनना। मेरी बच्ची दीपक बनना, जो फैलाता है उजियारा, अपने आंचल की लौ से पर दहका सकता है अंगारा। श्रद्धा प्रेम हृदय में जिसके उजियारा उसको है मिलता, मर्यादा पर पार करे जो वह मूर्ख निश्चित है जलता। अंधियारी छल की दुनिया से है आगे बढ़ बढ़ कर लड़ना, मेरी बच्ची दीपक बनना, मेरी बच्ची फूल न बनना। धन्यवाद।
क्या बात है। मेरी बच्ची दीपक बनना, फूल न बनना। शायद अपनी बेटियों को इस मजबूती के साथ हमें खड़ा करना है, तभी हम शायद अगली शताब्दी में मजबूती के साथ जा सकें। बहुत बहुत बधाई वेद प्रकाश जी को। एक सूचना आप सभी को देना चाहता हूं, इस क्रम में शायद ये हमारे उत्सवों का समय चल रहा है। कल इसी आदशा सभागार में ठीक साढ़े पाँच बजे एक नाट्य मंचन होगा सेतु संस्था के द्वारा। प्रोफेसर बाबूराम त्रिपाठी जी के उपन्यास पर आधारित तथागत का नाट्य मंचन। एक बनारस की बड़ी प्रसिद्ध नाट्य संस्था है जो गौतम बुद्ध जी के जीवन पर आधारित उपन्यास तथागत है प्रोफेसर बाबूराम त्रिपाठी जी का, उस पर। तो यह एक सूचना थी, आप सभी आमे साढ़े पाँच बजे, जिससे कि हम, मेरा ख्याल है डेढ़ दो, डेढ़ घंटे का होगा, बस मात्र डेढ़ घंटे का वह नाट्य मंचन है। आप सभी आवें और उसका आनंद लें। कविता को तो हम बहुत, अभी हमारे बीच में प्रोफेसर बाबूराम त्रिपाठी जी भी कविता करते हैं, राजेश जी भी बैठे हैं, कविता कवि बहुत हैं। और बनारस में तो पत्थर मारिए तो शायद सभी कवियों को लगेंगे, शायद एक दो तो कहीं और भाग जाए। लेकिन हम, हम रंजना राय जी को पुनः सुनना चाहते थे, लेकिन समय की वो है कुलपति जी की। मैं पूनम श्रीवास्तव जी से अनुरोध करता हूं कि आप आवें और एक सुंदर गीत के साथ इस आज की कवि गोष्ठी का समापन करें। पूनम जी।
इस समृद्ध मंच को प्रणाम करती हूँ। माननीय कुलपति महोदय जी, माननीय कुल सचिव जी और हमारे वरिष्ठ कवि आदरणीय सुधांशु उपाध्याय जी, मेरी बड़ी दीदी रंजना जी, मैं सबको प्रणाम करती हूँ। और चार पंक्तियों से अपने नाम का परिचय देना चाहती हूँ। माँ विंध्यवासिनी की आंचल की छाँव से निकलते हुए बाबा भोलेनाथ काशी विश्वनाथ की नगरी में आपके बीच पधारी हूँ। आप सभी का प्यार, आप सभी का आशीर्वाद। अगर मेरी पंक्तियाँ आपके दिल तक पहुँचे तो दोनों हाथों को उठा करके तालियां बजा करके मुझे आशीर्वाद दीजिएगा। हाजिर करती हूँ, सुनिएगा। कि दिल में अपने तुम्हारा ही गम रख लिया, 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 हमने उल्फत का तेरी भरम रख लिया, हमने उल्फत का तेरी भरम रख लिया। तुम अंधेरे बिछाते रहे राह में, तुम अंधेरे बिछाते रहे राह में, इसलिए नाम मैंने पूनम रख लिया, इसलिए नाम मैंने पूनम रख लिया, इसलिए नाम मैंने पूनम रख लिया। और राष्ट्रीय एकता की बात आदरणीय भूषण त्यागी जी यहाँ से करके रुखसत हो गए, चले गए, और मैं वहीं से बात शुरू करती हूँ, वतन के हवाले से ही राष्ट्रीय एकता की ही बात करूँगी। सुनिएगा आदरणीय संचालक महोदय, आपको प्रणाम करती हूँ और हाजिर करती हूँ, सुनिएगा। कि तुझसे बेहद मैं प्यार करती हूँ, तुझसे बेहद मैं प्यार करती हूँ, जानो दिल सब निसार करती हूँ, जानो दिल सब निसार करती हूँ, तेरी मिट्टी को मल के चेहरे पर, तेरी मिट्टी को मल के चेहरे पर, ऐ वतन मैं श्रृंगार करती हूँ, ऐ वतन मैं श्रृंगार करती हूँ। तो एक नई जिंदगी जो पाई है, एक नई जिंदगी जो पाई है, मेरे पुरखों की ये कमाई है, मेरे पुरखों की ये कमाई है। कितनी माओं के धुल गए सिंदूर, कितनी माओं के धुल गए सिंदूर, तब चमन में बहार आई है, तब चमन में बहार आई है। तो सुबह लिख दूंगी शाम लिख दूंगी, सुबह लिख दूंगी शाम लिख दूंगी, राम के संग श्याम लिख दूंगी। लिखना होगा तो ये यकीन रखना, लिखना होगा तो ये यकीन रखना, देश को मैं सलाम लिख दूंगी, देश को मैं सलाम लिख दूंगी, देश को मैं सलाम लिख दूंगी, देश को मैं सलाम लिख दूंगी। और रानी लक्ष्मीबाई की बात आई, यहाँ पर संचालक महोदय ने कहा, और अभी बच्चा, अभी हमारे तिब्बती संस्थान के विद्यार्थी आए और उन्होंने शेर और शेरनी की बात कही। हाजिर करती हूँ, सुनिएगा। कि नगर लेकर के चलती हूँ, डगर लेकर के चलती हूँ, नगर लेकर के चलती हूँ, डगर लेकर के चलती हूँ, मैं अपने साथ अपना हम सफ़र लेकर के चलती हूँ, मैं अपने साथ अपना हम सफ़र लेकर के चलती हूँ। मेरे नज़दीक आएगी भला कोई बला कैसे, मेरे नज़दीक आएगी भला कोई बला कैसे, दुआ माँ की बुजुर्गों की नज़र लेकर के चलती हूँ, दुआ माँ की बुजुर्गों की नज़र लेकर के चलती हूँ। तिरंगा शान है पुरखों की, ये एकता का परचम है, तिरंगा शान है पुरखों की, ये एकता का परचम है, इसे फहरा के करगिल पर मैं अपना सर सर लेकर के चलती हूँ, इसे फहरा के करगिल पर मैं सर लेकर के चलती हूँ। मैं भारत की चहेती हूँ, इसी भारत की रानी हूँ, मैं भारत की चहेती हूँ, इसी भारत की रानी हूँ, मैं अपने राज का सारा हुनर लेकर के चलती हूँ, मैं अपने राज का सारा हुनर लेकर के चलती हूँ। आखिरी बंद, आखिरी पंक्तियां पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि जो चमकी थी कभी झांसी में वो तलवार हूँ पूनम, जो चमकी थी कभी झांसी में वो तलवार हूँ पूनम, हथेली पर दिलो जां बेखतर लेकर के चलती हूँ, हथेली पर दिलो जां बेखतर लेकर के चलती हूँ, हथेली पर दिलो जां बेखतर लेकर के चलती हूँ। आइए ये गीत हाजिर करती हूँ, जैसा कि हमारे, अ, संचालक महोदय जी ने कहा, मैं हाजिर करती हूँ, सुनिएगा श्रृंगार का गीत, छोटा सा गीत है बिल्कुल, सुनिएगा। कि चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना। रात सांवली ओढ़ेगी जब तारों वाली चुनरी, नदिया मुनरी पहन करेगी चंदा से तब मंगनी, बुध का कलश लिए मंगल तब गीत सुनाएंगे, सभी नखत सिर फिरे बराती बनकर आएंगे, तब धीरे से तुम्हें पुकारेगा मेरा कंगना, हाँ तब धीरे से तुम्हें पुकारेगा मेरा कंगना, तब धीरे से तुम्हें पुकारेगा मेरा कंगना, तब चुपके से मेरी गलियों में आना सजना, तब चुपके से मेरी गलियों में आना सजना। इस गीत का दूसरा बंद, और तालियों के साथ साथ आप लोग अगर रिदम के साथ साथ चलेंगे तो और मजा आएगा गीत का, सुनिएगा। कि चंदा जब डालेगा अपनी आंखों में सुन कजरा, चंदा जब डालेगा अपनी आंखों में सुन कजरा, रात की रानी के केशों में महकेगा तब गजरा, रात की रानी के केशों में महकेगा तब गजरा, चांद लगेगा सन्यासी जब और चांदनी जोगन, तब अकाल की आशंका से तड़प उठे यौवन, तब बादल बनकर आ जाना तुम मेरे अंगना, तब बादल बनकर आ जाना तुम मेरे अंगना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना। आखिरी बंद पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि मेहंदी सुनो रचाई तेरे नाम की घट घट वासी, मेहंदी सुनो रचाई तेरे नाम की घट घट वासी, मेहंदी सुनो रचाई तेरे नाम की घट घट वासी, अब तो ले लो बाहों में वो निर्मोही अविनाशी, अब तो ले लो बाहों में वो निर्मोही अविनाशी। ढलने लगी उम्र पूनम की और उषा इतराए, ढलने लगी उम्र पूनम की और उषा इतराए, जल्दी से आ जाओ वरना देर न अब हो जाए, जल्दी से आ जाओ वरना देर न अब हो जाए, इससे पहले कि टूटे जीवन का ये सपना, इससे पहले कि टूटे जीवन का ये सपना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चुपके चुपके मेरी गलियों में आना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना, चांद अगर देखे तो झट से छिप जाना सजना।
बहुत बहुत बधाई पूनम जी को। और एक हमने प्रारंभ किया था इस गोष्ठी को अपनी राजभाषा की स्तुति करके और समापन किया इस राष्ट्र को नमन करके और फिर अंत उस प्रेम और अनुभूति को। समय बदलता रहता है, कभी प्रेम के प्रतिमान दूसरे थे। एक प्रेमी ने अपनी प्रेमिका से कहा कि तुम कहो तो ताजमहल दे दूं, उसने कहा क्या तुम्हारे बाप ने बनवाया है कि दो दोगे? तो प्रतिमान बदलेंगे। आपने कहा कि चांद न वो हो जाए, तो किसी ने कहा कि तुम चांद के समान सुंदर हो, उसने कहा जब चंद्रयान टू गया है तो उसके बाद तो मत कहो, बड़ा उबड़ खाबड़ वहाँ है। तो बदलते हैं सभी प्रतिमान, लेकिन बहुत हास के साथ आप सभी साक्षी रहे। और सबसे बड़ी सहृदयता, एक सुहृद कृपा हम सबके ऊपर माननीय कुलपति जी की रही है। वो लगातार तीन घंटे से अधिक यहाँ बैठना, यह कविता का पारखी होना है, कविता के साथ जुड़ने की बात है। मैं माननीय कुलपति जी से अनुरोध करता हूँ कि हम सभी को आशीर्वाद दें, प्रेरणा दें और विशेष करके राजभाषा कार्यान्वयन समिति के लोगों को प्रोत्साहित करें कि इस तरह के कार्यक्रम चलें। आशीर्वचन के लिए मैं आमंत्रित करता हूं माननीय कुलपति जी को।
सभा में आमंत्रित माननीय कविगण तथा कवित्रीगण और हमारे अपने परिवार के सदस्यगण तथा प्रिय छात्र एवं छात्राओं, राजभाषा के कार्यक्रम में बोलना तो समीचीन लगता है, लेकिन कवि गोष्ठी में अब अंत में बोल बोलें तो फिर एक रसवान, रसपान करने के बाद फिर नीरस चीज़ आपके सामने लाएं तो फिर वो बिल्कुल एक अनुकूल नहीं होगा। आ, फिर भी एक दो शब्द कह देता हूँ, भले ही रसहीन हो। अभी हमारे किसी माननीय कवि जी ने कहा कि कविता जो है आवश्यक नहीं, अनिवार्य है। मैं तो समझता हूँ कि अनिवार्य ही नहीं, स्वाभाविक है। हर मनुष्य में जब से हमारे मानवीय सभ्यता प्रारंभ हुई तब से लेकर के कवि सहज है लोगों में और स्वाभाविक है। बिना कवि के, कविता के और काव्य के तो जीवन संचालित करना मुश्किल है। कभी डांट भी देते हैं तो फिर उसमें कविता ही आ जाते हैं। तो इसलिए कवि, काव्य और फिर ये सारी चीज़ें जो है एक जीवन का अंग है, बहुत ही महत्वपूर्ण। और उसी रस से फिर रसानुभूति करते हुए श्रोतागण भी उससे प्रभावित होते हैं, वक्तागण भी उसे प्रेरित होकर के बोलते हैं। और आज के फिर इस राष्ट्रभाषा के जो एक साप्ताहिक कार्यक्रम में विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों को रखा गया है, वो अच्छी बात है। और इसको भी आगे चलाने के लिए और इसे भी जो है राष्ट्रभाषा को भी और आगे समाज में ले जाना और अपने उन्नति राजभाषा को और आगे ले जाने के लिए और उसे समा, समाज में और प्रवेश कराने के लिए और हमारे नौजवानों के बीच में और प्रेरित करने के लिए मैं समझता हूँ कि काव्य और कविता जो है बहुत ही एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। अभी हमारे संचालक प्रोफेसर राम सुधार जी किसी कवि ने भी कहा, बिल्कुल सही बात है कि कविता के रत्नों को एक माला के रूप में प्रस्तुत करने के लिए प्रोफेसर राम सुधार जी ने एक रेशमी के सूत में बांधने का प्रयास किया और वो बहुत ही एक सफलतापूर्वक आपने बांध करके एक रत्नों के माला के रूप में प्रस्तुत किया। हर जो है एक रत्नों के हर रस के एक भूमिका अदा पहले प्रस्तुत करते हुए उसके लिए फिर पूरा एक मंच तैयार किया और तब जा कर के वहाँ फिर एक कविता का रस प्रस्तुत करने के लिए एक बहुत ही अच्छा एक माहौल बना दिया। और इसलिए विशेष रूप से वैसे भी आपका संचालन और सभा के हर संचालन में आपका एक विशेष प्रतिभा और एक योगदान रहता ही है, लेकिन कविता में भी और कवि सम्मेलन में भी इस प्रकार के हों, ये मैंने पहले भी सुना है और आज भी आप उसी प्रासंगिक ही नहीं, उसे और भी एक बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत किए हैं। ये इसके लिए मैं आपका विशेष रूप से आभार करता हूँ। और आपने भी कहा कि आज के इस श्रोतागण में फिर कई प्रकार के हैं और श्रृंगार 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 रस के प्रवृत्ति वाले भी हैं, श्रृंगार रस के निवृत्ति वाले भी हैं और फिर हम निवृत्ति परक प्रवृत्ति वाले लोगों के लिए फिर ये एक बुनियादी प्रश्न होता है कि क्या एक बहुत ही गंभीर प्रश्न किया जा रहा है कि एस्थेटिक्स में सुंदरता की जो एक सौंदर्य दर्शन के को लेकर के कि क्यों बौद्ध दर्शन और बौद्ध धर्म श्रृंगार, लोभ, मोह इत्यादि के बिल्कुल निवृत्ति परक है, लेकिन फिर बौद्ध वाङ्मय में इतने साहित्य से भरे भरे हुए हैं। और फिर कला को देखिए तो इतने कला इतना व्यापक ढंग से, इतना गंभीर, उच्च स्तरीय, ये सब कैसे संभव हुआ है? ये कई कई मंचों पर और इस पर ग्रंथ भी लिखा गया है। तो मैं अपने दृष्टि से कहा करता हूँ कि ये जब हम सारे जो है श्रृंगार रस इत्यादि जितने भी लौकिक रस वाले काव्य हो या कविता हो, उसे यदि हम एक अलौकिक स्तर पर ले जाते हैं, तब जा कर के वो फिर करुणा, मैत्री और शांति आदि में परिवर्तित हो जाते हैं। वही अर्पित किया जाता है और वही प्रस्तुत किया जाता है। इसी से प्रेरित होकर के समस्त कला और काव्य की वांग्मय जो है वो फिर प्रकट हुआ है। तो ये एक दूसरी जगत है, एक अलौकिक जगत है, जिसमें जा कर के अगर हम देखें तो पूरी तरह से एक रस, एक रसास्वादन के लिए पूरा एक जगत आ, बना हुआ है। तो फिर आज हमारे इस कवि सम्मेलन में जितने भी आ, कवि विद्वतगण और कवित्री विद्वतगण यहाँ पधारे हैं हमारे निमंत्रण पर। आप सब के लिए हमारे अपने यहाँ के राष्ट्रभाषा समिति के तरफ से भी अभी औपचारिक रूप से धन्यवाद दी जाएगी, लेकिन हम अपने तरफ से भी हम ये औपचारिक रूप से धन्यवाद भी देना चाहता हूँ। और जितने लोग यहाँ काफ़ी देर से ये रसास्वादन कर रहे हैं, आप सबका भी हम अभिनंदन करता हूँ कि फिर ये आप सबने सुना और फिर सुनने रसास्वादन करके जो अनुभूति हुई है वो तो आपकी अपना हो गई हैं, लेकिन ये जो परंपरा है ये एक संस्थागत और संगठनगत और राष्ट्रीयगत और एक राष्ट्रभाषागत के रूप में ये प्रकट होगा और आगे भी ले जाने के लिए बहुत ही काम करेगा। इन्हीं शब्दों के साथ आज के हमारे संचालक महोदय तथा राष्ट्रभाषा के आयोजक वृंद तथा सभी यहाँ उपस्थित लोगों को मैं फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हम कृतकृत्य हैं, कृतज्ञ हैं आपके इस महत्वपूर्ण उद्बोधन के लिए। और अब मैं अंत में कविता का रसास्वादन और इसके साथ आपके हाथ में जो पहुंच रहा है वो भी रसास्वादन ही है। मैं धन्यवाद ज्ञापन के लिए पूर्व कुल सचिव और इस संस्थान के प्राण स्वरूप जिसे कहें डॉक्टर प्रोफेसर देवराज सिंह जी से अनुरोध करूंगा कि वो धन्यवाद ज्ञापित करें और अंत हम लोग वंदे मातरम राष्ट्र को नमन करते हुए एक साथ खड़े होंगे। धन्यवाद प्रकाश के बाद प्रोफेसर देवराज सिंह जी।
आदरणीय कुलपति जी, मंचस्थ कुल सचिव जी, सभागार में उपस्थित हमारे अध्यापक वृंद, सहायक कुल सचिव जी, कवयित्रीगण अब एक ही रह गई हैं और कवि श्रेष्ठ अकेले एक रह गए हैं। प्रिय छात्र एवं छात्राओं, सर्वप्रथम मैं क्षमा प्रार्थी हूँ कुल कुलपति महोदय जी से कि यह कार्यक्रम विलंब से शुरू हुआ। समिति को क्षमा मांगनी चाहिए थी, मैं क्षमा मांग रहा हूँ उनकी तरफ से। एक किसी ने कोई छोटी सी कविता लिखी, कविता क्या है वो गज़ल ही कह लें, मैं दो लाइन उसकी पढ़ देता हूँ। हमेशा देर कर देता हूँ मैं, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। ज़रूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। तो ये देर हो जाती है।
हम निश्चित रूप से अपने आदरणीय कुलपति जी के आभारी हैं, हृदय से आभारी हैं। हम जानते हैं कि आपके पास बिल्कुल समय नहीं है, लेकिन उस अमूल्य समय से इतना मूल्यवान समय हम लोगों को दिया, हमारा उत्साह वर्धन किया, इसके लिए हम हृदय से आपका आभार प्रकट करते हैं। हम आभारी हैं यहाँ के प्रशासन, कुल सचिव जी, उप कुल सचिव जी, सहायक कुल सचिव जी, आप सभी लोगों का कि आप लोगों ने वो संसाधन दिया जिन संसाधनों के माध्यम से यह कार्यक्रम आयोजित किया जा सका है। हम आपको निश्चित रूप से अपने हृदय से धन्यवाद देते हैं। मैं आभारी हूँ उन सभी श्रेष्ठ कवि जन का जो अभी यहाँ से चले गए हैं, लेकिन उनके बिहाफ में मैं उनका आभारी हूँ कि हमारे निवेदन को स्वीकार करते हुए न जाने कहाँ कहाँ से काफ़ी दूर से यहाँ आए और उनके व्यस्त कार्यक्रम थे, लेकिन अपनी उपस्थिति दर्ज करा करके अपने गीतों से, नवगीतों से, चाहे वो विभिन्न किसी भी विधा के गीत रहे हों, हमें उस लोक में ले गए जिस लोक में आनंद की अनुभूति के अलावा और कुछ नहीं। तो मैं उनका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ, उन सभी को धन्यवाद देता हूँ। मैं धन्यवाद देता हूँ अपने समस्त यहाँ के जितने हमारे अध्यापक वृंद हैं, कर्मचारीगण हैं, छात्र छात्राएं हैं कि बड़े तन्मयता से आप लोगों ने सुना, आपने रसास्वादन किया, उत्साहवर्धन किया, क्योंकि श्रोता और वक्ता अगर कनेक्टेड नहीं होते हैं तो मज़ा नहीं आता है। तो जितने लोग रहे बड़े तन्मयता से सुने, कवियों का उत्साहवर्धन हुआ और हम भी आनंदित होते रहे। तो आप सभी लोगों को हृदय से आभार व्यक्त करते हुए धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। मैं धन्यवाद देता हूँ अपने राजभाषा कार्यान्वयन समिति के सभी अध्यक्ष, सदस्य, खासतौर से सदस्य सचिव, जिन लोगों ने अपने अथक प्रयास से, क्योंकि कवियों को एकत्रित करना श्रम साध्य कार्य है, इतना आसान नहीं है कि सबको, सारे कवियों को एक मंच पर लाया जाए, लेकिन उन्होंने यह कार्य कर दिया, करके दिखाया, सफलतापूर्वक किया है, वो साधुवाद के पात्र हैं और करना चाहिए सबसे पहले। लेकिन सबसे अंत में मैं संचालन महोदय, संचालक महोदय का धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूँ कि इतने कवियों को जो विभिन्न विधा के हैं एक साथ बांध के रखना ये बड़ा दुष्कर कार्य है और इन्होंने आप, आपने बड़े बखूबी निभाया है। इसके, इसके लिए आपको एक बार पुनः धन्यवाद देता हूँ। इन्हीं चंद शब्दों के साथ एक बार आप सभी लोगों का।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आप सभी से अनुरोध है कृपया अपने स्थान पर खड़े हो जाएं। आ जाइए। हम सभी वंदे मातरम के द्वारा राष्ट्र को नमन करेंगे अपने संस्थान के छात्रों के साथ।
वंदे मातरम, वंदे मातरम, सुजलां सुफलां मलयज शीतलां, शस्यश्यामलां मातरं, वंदे मातरम। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीं फुल्लकुसुमिता द्रुमदलशोभिनीं सुहासिनीं सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरं, वंदे मातरं, वंदे मातरं, वंदे मातरम।
आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि, गुड नाइट।